हे दोस्तों, मैं Chirag एक और वीडियो के साथ। तो आज हम देख रहे हैं different types of production function के पार्ट। पिछली वीडियोस में मैंने आपको शॉर्ट रन प्रोडक्शन फंक्शन यानी लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन बताया था, लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन यानी law of return to scale बताया था, फिर उसके बाद आइसोक्वेंट का पार्ट बताया था, आइसो कॉस्ट लाइन का पार्ट बताया था, प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम का पार्ट बताया था जिसमें आपने देखा था कि लीस्ट कॉस्ट फैक्टर का कॉम्बिनेशन क्या हो सकता है। आज की वीडियो में हम देखेंगे पांच टाइप के प्रोडक्शन फंक्शन, जिसमें पहला है कॉब डगलस, दूसरा आपका लियोन्टिफ, तीसरा है constant elasticity of substitution production function, चौथा है आपका variable elasticity of substitution production function और लास्ट है आपका लीनियर होमोजीनियस प्रोडक्शन फंक्शन का पार्ट। और एक और पार्ट है जो कि पास्ट ईयर के एमसीक्यूज आ चुके हैं जिसमें हम क्यूबिक प्रोडक्शन फंक्शन बोलते हैं। वो टाइप तो नहीं है लेकिन जनरली क्या उसके एग्जाम में दो क्वेश्चन आ चुके हैं, इसलिए मैं आपको कवर करा रहा हूँ ताकि आपको दिक्कत नहीं हो जब भी आप वो सॉल्व करो। टोटल मिला के मैंने जो पास्ट ईयर के एमसीक्यूज़ हैं वो तो थर्टीन फोर्टीन ही कवर किए हैं क्योंकि इतने ही मुझे मिले, इससे ज़्यादा थे नहीं। पर फिर भी मैंने ट्वेंटी क्वेश्चन और कवर कर लिए, तो टोटल मिला के मैंने थर्टी फाइव या थर्टी फोर क्वेश्चन लिए हैं। तो ज़रूर आप पहले ये सारी वीडियो देखना थ्योरेटिकल, उसके बाद वो अनसॉल्व जो पीडीएफ है उसको ज़रूर सॉल्व करना। तो सबसे पहले देखो इसमें प्रोडक्शन फंक्शन में शुरू में यही बोल रखा है कि एक इंजीनियरिंग कॉन्सेप्ट या टेक्निकल कॉन्सेप्ट है या मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन है क्या प्रोडक्शन फंक्शन, जो कि फिजिकल इनपुट और फिजिकल आउटपुट के बीच में रिलेशनशिप बताता है। आपने पहले की मीनिंग्स में देख लिया होगा, शुरू शुरू में मैंने जो बेसिक बताया था प्रोडक्शन फंक्शन, इसलिए हल्का सा ही लिखा है यहाँ पे। फिर आपको बोला different type of production function होते हैं जिसमें एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि डिग्री ऑफ सब्सटीट्यूशन क्या होता है, तो वो अलग अलग इकोनॉमिस्ट ने अलग अलग बताया, ठीक है। जैसे कॉब डगलस ने क्या बोला, इनपुट को यानी हम बोल सकते हैं लेबर को कैपिटल से या कैपिटल को लेबर से एक तरीके से आप रिप्लेस कर सकते हो या सब्सटीट्यूट कर सकते हो, लेकिन एक लिमिटेड एक्सटेंट तक, ऐसे बोला। लियोन्टिफ ने क्या बोला, आप नहीं कर सकते, कॉम्प्लीमेंट्री होना चाहिए, सब्सटीट्यूट नहीं होना चाहिए, ऐसे। फिर उसके बाद सी ई एस आया, कांस्टेंट इलास्टिसिटी आया। तो ऐसे आपको धीरे धीरे एक एक करके पता चलेंगे। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं कॉब डगलस प्रोडक्शन फंक्शन का पार्ट, ठीक है। और याद रखिए कि जैसे देखिए मैं भी कोई इकोनॉमिक्स के बैकग्राउंड का नहीं हूँ, तो पर्टिकुलर जो प्रोडक्शन फंक्शन है वो उनको ही प्रॉपर आएगा क्योंकि उनमें इक्वेशन बहुत सारी आती है, ठीक है। तो उनको ही प्रॉपर आएगा जिन्होंने इकोनॉमिक्स से प्रॉपर पढ़ी हो। तो हम जैसे के लिए जनरली नॉर्मली क्या होगा कि जो इसका पार्ट है थ्योरेटिकल वो हमें कुछ ना कुछ रटना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप इनकी प्रॉपर्टीज़ की बात करते हो ना कॉब डगलस की भी, मान लो कि दस प्रॉपर्टी या मान लो सात आठ प्रॉपर्टी है नेट पे देखते हो, तो सबकी इक्वेशन बनती है, सबकी क्या बनती है इक्वेशन। तो अब इक्वेशन सॉल्व करने बैठे तो क्या हो जाएगा, तीन चार वीडियो ही इसकी बन जाती है, जबकि वो पर्टिकुलर काम इतनी आती नहीं है। फिर भी जहाँ तक मेरे को पता होगा पॉइंट, या मैं बोल सकता हूँ कि जितना मेरे को इसमें पता है कि एग्ज़ाम में आता है वो सारे के सारा पार्ट मैंने कवर कर रखा है, ठीक है। क्योंकि एग्जाम में इसके दो तीन क्वेश्चन ही आए हैं तो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। अगर आता भी है तो पर्टिकुलर इसमें क्या पूछता है, प्रॉपर्टीज़ का पार्ट पूछता है, जो कि आप दो बार पढ़ोगे तो आपको अपने आप याद हो जाती है, ठीक है।
फिर भी मैं फॉर्मूला को एक्सप्लेन करने की ज़रूर कोशिश करूँगा कि जो जो पॉइंट इसमें दे रखे हैं, ठीक। तो सबसे पहले इसमें बोल रखा है कि Charles W Cobb and Paul H Douglas study the relationship of input and output, और उन्होंने क्या फॉर्म करा, एक एम्पेरिकल प्रोडक्शन फंक्शन फॉर्म किया, जिसको हम पॉपुलरली क्या बोलते हैं, Cobb Douglas production function. Empirical मतलब क्या होता है, एक्सपेरिमेंटल प्रोडक्शन फंक्शन, यानी इन्होंने कोई अपना आइडिया बेस नहीं करा, इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया, यानी पर्टिकुलर रिसर्च एंड डेवलपमेंट के अकॉर्डिंग ही इन्होंने प्रोडक्शन फंक्शन जनरेट किया। ये नहीं कि अपने आइडिया या मन के बेसिस पर ही जनरेट कर दिया, ऐसा नहीं है। इन्होंने प्रॉपर एक फॉर्मूला, प्रॉपर हम बोल सकते हैं रिसर्च के थ्रू ये प्रोडक्शन फंक्शन जनरेट किया। इनके थ्रू जनरली इन्होंने ये बोला कि प्रोडक्शन फंक्शन के थ्रू कि ये जो प्रोडक्शन फंक्शन है ये इंडिविजुअल फर्म के प्रोसेस को नहीं बताता, ये पूरे के पूरे एक मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन को बताता है। यानी हम बोल सकते हैं पूरी की पूरी इंडस्ट्री की बात करता है या पूरी इंडस्ट्री पे अप्लाई होता है, ऐसे बोल सकते हो। फिर इसने बोला कि जो प्रोडक्शन फंक्शन है जनरली क्या बताएगा कि एक पर्टिकुलर इनपुट को दूसरे पर्टिकुलर इनपुट से क्या कर सकते हो, सब्सटीट्यूट कर सकते हो, लेकिन एक लिमिटेड एक्सटेंट तक। जैसे एग्जांपल में क्या दे रखा है, कैपिटल को लेबर से और लेबर को कैपिटल से सब्सटीट्यूट कर सकते हो, लेकिन एक लिमिटेड एक्सटेंट तक। फिर आपको फॉर्मूला दे दिया। फॉर्मूला देखिए, फॉर्मूला में क्या दे रखा है, Q is equal to A। A का मतलब होता है ऑल फैक्टर प्रोडक्टिविटी, या आप इसको टोटल फैक्टर प्रोडक्टिविटी बोल सकते हो, या आप इसको एफिशिएंसी पैरामीटर भी बोल सकते हो, क्योंकि जनरली ये ये बताता है कि क्या टेक्निकल चेंजेज हुए हैं या क्या ऑर्गेनाइजेशन में चेंजेज हुए हैं जिससे आपकी प्रोडक्टिविटी भी असर हो रहा है। इसका मतलब प्रोडक्शन बढ़ रहा है, किसकी वजह से, फैक्टर की वजह से। ऑल फैक्टर का मतलब क्या होता है, जितने भी फैक्टर प्रोडक्शन है उनकी हेल्प से प्रोडक्शन पे कितना असर हुआ है, ठीक है। पर जनरली इसमें एफिशिएंसी की बात की जाती है तो आपको पता है कि अगर कोई मशीन जिसमें टेक्निकल एडवांटेज नया आ गया तो उससे आपके प्रोडक्शन पे क्या असर हुआ, अगर कोई एफिशिएंट लेबर मिल गया तो उससे आपके प्रोडक्शन पे क्या असर हुआ, ठीक है। एल का मतलब लेबर, के का मतलब कैपिटल। ये जो दे रखा है ए यानी अल्फा और ये दे रखा है बी यानी बीटा, तो याद रखना इसको हम बोलते हैं डिग्री ऑफ होमोजिनिटी। जब भी अल्फा प्लस बीटा आपको बोले तो कॉब डगलस ने बोला ये कांस्टेंट होना चाहिए। क्या होना चाहिए, कांस्टेंट मतलब क्या होना चाहिए, इक्वल टू वन। तो अल्फा प्लस बीटा एक तरीके से क्या बताएगा, डिग्री ऑफ होमोजीनियस बताएगा कि कितना वो होमोजीनियस है, ठीक है, या कितनी उसकी होमोजीनिटी है। Alpha plus beta is equal to one, तो यानी एक तरीके से हम बोलेंगे कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल कब आती है, जब alpha plus beta is equal to one हो। कॉब डगलस ने ये बोला, लेकिन याद रखना ग्रेटर देन वन भी हो सकता है और लेस देन वन भी हो सकता है। जो ये डिग्री है तो इसका मतलब याद रखना अल्फा प्लस बीटा डिग्री से रिलेटेड है। अल्फा बीटा को आप एक्सपोनेंट भी बोल सकते हो, याद रखना क्या बोल सकते हो, एक्सपोनेंट भी बोल सकते हो। या आपको पता है कि जो ये ए है जिसको हम टोटल फैक्टर प्रोडक्टिविटी की बात कर रहे हैं, और जो अल्फा और बीटा बोल रहे हैं, ये हमेशा पैरामीटर कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, पैरामीटर कहलाते हैं, क्योंकि इनके बेसिस पर ही आपको पता है कि लेबर और कैपिटल तो फैक्टर है कि कितना लेबर लग रहा है, कितना कैपिटल लग रहा है। तो जो ये ए दे रखा है, जो अल्फा दे रखा है और जो बीटा दे रखा है, ये पैरामीटर है।
जिसके बेसिस पर ही हम बोल सकते हैं क्या क्वांटिटी निकल के आ रही है। लेबर कैपिटल तो बेसिस है ही, लेकिन इसके साथ साथ आपको पता है कि डिग्री भी इंपॉर्टेंट है कि किस डिग्री के हिसाब से पार्ट आ रहा है। अगर इक्वल टू वन आ रहा है तो मतलब क्या होगा, कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल आएगी। कांस्टेंट का मतलब क्या है, अगर लेबर कैपिटल को आप दो गुना बढ़ाओगे तो आउटपुट भी दो गुना बढ़ेगा, तो उसे हम क्या बोलेंगे, कांस्टेंट, क्योंकि देखो टू इज टू टू। अगर हमने बोल दिया कि लेबर कैपिटल को हम क्या करेंगे, तीन गुना बढ़ाएंगे और कैपिटल आउटपुट भी क्या होगा, तीन गुना, तो वही कांस्टेंट। लेकिन अगर मैं बोलता कि लेबर कैपिटल को तीन गुना बढ़ाएंगे और आउटपुट बढ़ रहा है छः गुना, ठीक है, सिक्स टाइम्स या नाइन टाइम्स, तो इसका मतलब क्या हो गया, वो डबल हो गया एक तरीके से। यहाँ पे थ्री टाइम्स बढ़ाया, यहाँ पे सिक्स टाइम हो गया, या हम बोल सकते हैं वो उससे तीन बार यानी थ्री टाइम्स ट्रिपल बढ़ गया एक तरीके से, ये हो सकता है। तो उस केस में जनरली वो क्या हुआ, ग्रेटर देन वन हो गया। क्या हो गया, ग्रेटर देन, तो उसे हम बोलते हैं इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल। और अगर मैंने बोला कि मैंने कोई प्रोडक्शन तीन गुना बढ़ाया और वो सिर्फ दो गुना ही बढ़ा या सिर्फ एक गुना ही बढ़ा, वन टाइम बढ़ा या टू टाइम ही बढ़ा, तो इसका मतलब वो तीन से कम बढ़ रहा है, तो उसे हम क्या बोलेंगे, डिक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल। लेकिन कॉब डगलस ने हमेशा क्या बोला कि कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल होनी चाहिए। पर मैं आपको क्या बता रहा हूँ, जब भी एग्जाम में आए कोई भी क्वेश्चन तो याद रखना कि अगर alpha plus beta is equal to one हो रहे तो क्या बोलना, कांस्टेंट, और अगर alpha plus beta less than one हो रहे तो क्या बोलोगे, डिमिनिशिंग, और अगर ग्रेटर देन वन हो रहे तो क्या बोलोगे, इंक्रीजिंग। टोटल करके देख लेना, तो ये एक बार एग्जाम में आ जाता है, याद रखना हमेशा, ठीक है, एक बार आ चुका है। फिर आपको यहाँ पे बोल रखा है नीचे जो मैंने बताया कि इनका मतलब क्या है वो देख लेते हैं। अब देखिए यहाँ बोल रखा है Q is output, L and K are input of labour and capital, L का मतलब लेबर, के का मतलब कैपिटल। फिर आपको बोल रखा है जो कैपिटल ए है, अल्फा है एंड बीटा है, वो पॉजिटिव पैरामीटर है। जहाँ पे आपको हमेशा रखना है, मैंने भी क्या बोला कि alpha plus beta is equal to one होते हैं या उससे ज़्यादा हो सकते हैं, उससे कम हो सकते हैं, तो इसका मतलब alpha is greater than zero and beta is greater than zero, तो उससे कम नहीं रहेंगे, ठीक है। ये बोल रहा है कि ये इक्वेशन क्या बताएगी, output depend directly on labour and capital. Output किस पे डिपेंड है, लेबर एंड कैपिटल पे। And that part of output which can not be explain by L and K is explain by A which is residual, often called technical change. तो ये बोल रहा है कि आउटपुट लेबर और कैपिटल पे डिपेंडेंट है। अगर लेबर और कैपिटल कुछ पार्ट एक्सप्लेन नहीं कर पाते तो वो कौन एक्सप्लेन करेगा, फैक्टर की प्रोडक्टिविटी। अगर फैक्टर प्रोडक्टिविटी का मैं आपको एग्जांपल बताऊं तो क्या होता है, मान लो टोटल फैक्टर मत देखिए, मान लो आपके पास लेबर है, लेबर कितने है, टेन लेबर है, कैपिटल कितनी है, ट्वेंटी है, ठीक है। दस लेबर और बीस कैपिटल की हेल्प से आपने एक हज़ार यूनिट निकाली, तो आप क्या बोलोगे कि पर्टिकुलर लेबर के हिसाब से बोलोगे तो क्या बोलोगे, एक लेबर ने हंड्रेड यूनिट निकाल के दी, ठीक है, समझ गए। आपने क्या कर दिया, जीरो से जीरो काट दिया, तो इसका मतलब क्या है, एक लेबर ने हंड्रेड यूनिट निकाल के दी, तो वो किसकी है, लेबर की प्रोडक्टिविटी है। अगर आप इसको डिवाइड करोगे जो कैपिटल से, तो जनरली क्या निकलेगी, फिफ्टी।
इसका मतलब एक कैपिटल ने फिफ्टी यूनिट निकाल के दी, तो एक लेबर ने हंड्रेड यूनिट और एक कैपिटल ने फिफ्टी यूनिट निकाल के दी। तो ये लेबर की प्रोडक्टिविटी है, ये कैपिटल की है। लेकिन अगर आप इसको जोड़ दोगे तो वो क्या हो जाएगी, टोटल फैक्टर प्रोडक्टिविटी हो जाएगी। क्या हो जाएगी, टोटल। लेकिन याद रखना कि किसी इंडस्ट्री की देखो मान लो कि एक हज़ार यूनिट निकल रही है किसी फर्म की, और किसी फर्म ने दो हज़ार निकाली है उसी पर्टिकुलर लेबर से, तो वो जनरली किसकी बात करता है, वो उनकी एफिशिएंसी की बात करता है, वो उनके टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की बात करता है, चेंजेस की बात करता है। क्या पता उनका ऑर्गेनाइजेशन में जो मैनेजर वैनेजर है या वर्कर है वो एफिशिएंट है, तो आप तो हज़ार यूनिट निकाल पा रहे हो, वो दो हज़ार निकाल पा रहा है। तो अलग अलग फर्म का आउटपुट क्या निकलेगा, अलग अलग, चाहे लेबर कैपिटल सेम हो, चाहे लेबर कैपिटल आपके पास भी दस लेबर थे और बीस कैपिटल थी, उसके पास भी दस लेबर और बीस कैपिटल, लेकिन उसने ज़्यादा निकाल दिया। क्यों? क्योंकि उसकी प्रोडक्टिविटी ज़्यादा थी। तो ये बोल रहा है कि अगर आउटपुट ज़्यादा निकलता है और लेबर कैपिटल एक्सप्लेन नहीं कर पाता तो वो ए एक्सप्लेन करता है। ए का मतलब क्या होता है, ऑल फैक्टर प्रोडक्टिविटी, या जिसको हम टोटल फैक्टर प्रोडक्टिविटी बोलते हैं या एफिशिएंसी पैरामीटर भी बोलते हैं। ठीक है, अब देखिए अल्फा का मतलब क्या है, output elasticity with respect to labour, और बीटा का मतलब क्या है, output elasticity with respect to capital. इसका मतलब क्या है, फॉर्मूले से बताया तो मैं आपको एक बार। अब देखिए मैंने यहाँ पे लिख दिया फॉर्मूला ताकि आपको क्या है कि मैं बोल के बताने की जगह इससे अच्छा आपको देख के बता दूं पर्टिकुलर क्या दे रखा है। तो देखो परसेंटेज चेंज इन लेबर, क्योंकि देखो आप खुद सोचिए आउटपुट इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी का मतलब क्या होता है, जैसे आपने प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड देखा, इनकम इलास्टिसिटी देखा, तो आपको पता है कि जनरली उसमें हम क्या बोलते हैं कि प्राइस में चेंज होने से डिमांड पे क्या असर हो रहा है, इनकम में चेंज होने से डिमांड पे क्या असर हो रहा है, तो नीचे इनकम आती है। अब देखो ये लेबर से रिलेटेड है कि लेबर में चेंज होने से आउटपुट क्या निकल रहा है, क्योंकि आपको पता है कि फैक्ट्री तो काम कर रहे हैं, लेबर और कैपिटल ही काम कर रहे हैं, लेकिन वो किस इंटेंसिटी के साथ काम कर रहे हैं, उनकी क्या डिग्री है, वो क्या बताती है, ए प्लस बी, याद रख लेना। ठीक है, तो यहाँ पे बोला परसेंटेज चेंज इन लेबर, ठीक, और यहाँ पे ऊपर क्या दे रखा है, परसेंटेज चेंज इन आउटपुट। तो लेबर में चेंज होने से आउटपुट में क्या चेंज हुआ, सपोज करो मैंने बोला कि लेबर में एक परसेंट चेंज हुआ, ये बता रखा आपको, और आउटपुट में मैंने बोल दिया आपको कितना, पॉइंट सिक्सटी परसेंट चेंज हुआ, कि एक परसेंट लेबर में चेंज होने से आउटपुट में पॉइंट सिक्सटी परसेंट, तो आपका जो अल्फा है वो क्या है, पॉइंट सिक्सटी है। क्या है, पॉइंट सिक्सटी। अब आप ये मत बोलना सर बीटा क्या आएगा, वो पॉइंट फोर्टी आएगा, ज़रूरी नहीं है। पॉइंट फोर्टी कब आता है, जब कांस्टेंट होता है। क्या होता है, कांस्टेंट। अगर एक फर्म के लिए कांस्टेंट पार्ट है तो उसका वो कांस्टेंट रहता रहेगा, हम ये मान के चलते हैं। इसका मतलब अगर बीटा पॉइंट फोर्टी है तो वो कब होगा, अगर हम बोलेंगे कि वो लीनियर होमोजीनियस फॉर्म है। कौन सी फॉर्म है, Linear Homogeneous का मतलब क्या हो गया कि लेबर कैपिटल जिस प्रपोर्शन से बढ़ा रहे हैं आउटपुट भी क्या बढ़ रहा है, उसी प्रपोर्शन से बढ़ रहा है, यानी ये कांस्टेंट अप्रोच हो रही है। क्या हो रही है, कांस्टेंट अप्रोच हो रही है, जिसमें इक्वल टू वन आता है, लेकिन ग्रेटर देन वन भी आ सकता है, लेस देन वन भी आ सकता है, तो जरूरी नहीं है कि बीटा पॉइंट फोर हो। तो बीटा का जनरली फॉर्मूला क्या हो गया, वो कैपिटल के रेस्पेक्ट में, तो अल्फा लेबर के लिए बोल दिया, बीटा कैपिटल। आप बोलोगे सर उल्टा नहीं हो सकता क्या, अल्फा कैपिटल के लिए बीटा लेबर, आपके ऊपर है, फिर आपको क्या करना पड़ेगा, फॉर्मूले को चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे बोल रखा है परसेंटेज चेंज इन कैपिटल, तो कैपिटल में एक परसेंट चेंज होने से आउटपुट में क्या चेंज हुआ, वो हो गया बीटा। जैसे मैं बोल रहा हूँ उल्टा हो सकता है, तो उल्टा कैसे हो सकता है, यहाँ पे आप लेबर के साथ बीटा कर सकते हो और कैपिटल के साथ अल्फ़ा कर सकते हो। लेकिन आपको पता है कि लेबर के साथ बीटा कर रहे हो तो आपने जो बीटा के साथ अभी कैपिटल बोला तो सेम अब आपको क्या बोलना पड़ेगा, output elasticity with respect to labour बोलना पड़ेगा, यानी बीटा को लेबर बना देना पड़ेगा और अल्फा को कैपिटल बना देना पड़ेगा, बात वही पड़ जाएगी। ठीक, फिर आपको बोल रखा है कि इसने marginal product of labour and capital are the function of parameter A. Parameter A कौन सा ये, ऑल फैक्टर प्रोडक्टिविटी। फिर आपको बोल दिया, एक मिनट ये हटा देता हूँ मैं, फिर आपको बोल दिया alpha and beta and the ratio of labour and capital input. तो यहाँ पे आपको बोल रहा है मार्जिनल प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है, आपको पता है लेबर से रिलेटेड क्या होता है, change in Q upon change in L. ये तो आपने बहुत बार देखा है, change in Q upon change in L. अब देखिए यही एक प्रॉपर इक्वेशन बनती है, ये पूरी इक्वेशन बनती है पर्टिकुलर, मान लो आधे पेज की तो जनरली बनती होगी या पाँच छः लाइन की इक्वेशन बनती है, उसके बाद ये सॉल्व होके आ जाता है जो ये दे रखा है ना। पर देखिए आपको इतना बनाने की जरूरत ही नहीं है, आप दिमाग लगाइए। देखो यहाँ पे लेबर की बात कर रहे हो तो आपको पता है अल्फा, कैपिटल की बात कर रहे हो तो बीटा। ठीक है, एक बार मैं ये हटा देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। तो देखो अल्फा, अब देखो आप ये दिख रहा है ना आपको, तो ये आपको अगर फॉर्मूला याद हो तो फॉर्मूले से ही थोड़ा थोड़ा सिमिलर मैच कर रहा है, जनरली यही तो आपको पता है। अब देखो एल पे क्या आएगा, यहाँ पे अल्फा माइनस वन आ रहा है और इधर क्या आ गया उसका बीटा। अगर आप यहाँ पे कैपिटल के साथ बोलोगे तो कैपिटल के साथ बीटा तो है, बीटा के साथ क्या है वही का वही सेम पार्ट, तो आपको पता है ए एल और के। अब अल्फा बीटा थोड़ी है, यहाँ पे अल्फा है तो यहाँ पे क्या होगा बीटा माइनस वन। तो आपको उस तरीके से याद हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या बोल रहा है, जब अल्फा के साथ आप ये इंटू करोगे पर्टिकुलर जो भी निकला होगा, या बीटा के साथ इंटू करोगे तो अपने आप आपका आंसर क्या आ जाएगा, मार्जिनल प्रोडक्टिविटी लेबर की आ जाएगी, और बीटा के साथ करोगे तो कैपिटल की आ जाएगी। एक और फॉर्मूला होता है, मैंने लिखा नहीं है, देखो बहुत सारे होते हैं। फिर देखो क्या होता है कि हमारा पार्ट होता है इसमें थ्योरी का, इतना ज़्यादा नहीं होता हमारे यहाँ तो ऊपर के फॉर्मूले पूछेगा या पर्टिकुलर ये पूछ लेगा कि क्या रिलेशनशिप है, तो वो पता रहना चाहिए। अब देखो ये भी होता है formula, alpha into A P L is equal to क्या होता है, एम पी एल होता है। अब आपको पता था क्या नहीं, लेकिन मैंने तो क्या कर रखे हैं, कुछ ना कुछ सॉल्व कर रखे हैं, या ये मान के चलो कि पढ़ाते रहते हैं तो थोड़े थोड़े पार्ट आते रहते हैं, नेट पे हम देखते रहते हैं तो आते रहते हैं, क्योंकि कोई मैं इकोनॉमिक्स के बैकग्राउंड से तो हूँ नहीं, और ये मान के चलो होता भी तो ट्वेल्थ तक कौन सा ये आता है पार्ट। इकोनॉमिक्स जिसका सब्जेक्ट होगा उसको ही पर्टिकुलर पूरी अप्रोच पता रहेगी। जैसे एक लैम्डा भी बोलते हैं, लैम्डा होता है, ठीक है, इस टाइप का साइन आता है आपको पता है, तो वो भी जनरली इसमें चल जाता है। तो आपको जो डिग्री बोलता है ना, चलो डिग्री का पार्ट भी मैं एक बार करके बता देता हूँ। आपने जो ये फॉर्मूला देखा, आपने जो फॉर्मूला देखा तो आपको मैंने बोला कि डिग्री इसमें क्या रहनी चाहिए, होमोजेनिटी रहनी चाहिए। एक बार मैं एक लाइन पढ़ के बता देता हूँ पहले, वो नीचे आने वाली थी, ये रही। The two parameter alpha and beta taken together measures the degree of the homogeneity of the function. आ गया, ठीक है। अब अपन चलते हैं एक बार फॉर्मूले पे। तो ये डिग्री ऑफ होमोजेनिटी बनाती है। अब कैसे बताती है वो मैं आपको बता देता हूँ।
अब देखिए जनरली यहाँ पे क्या है, देखो ये आपका नॉर्मल क्वांटिटी का पार्ट होता है ना, जैसे quantity is equal to function of, मैंने आपको बताया था लेबर और कैपिटल, जो आप शॉर्ट रन में भी देखते हो और लॉन्ग रन में भी देखते हो, क्योंकि आप जनरली क्या मानते हो कि दो फैक्टर ही है लेबर और कैपिटल। पर मान लो कि आपने उसको दो गुने से बढ़ाया, दो गुने से लेबर बढ़ाया और दो गुने से कैपिटल बढ़ाया। मैं आपको होमोजेनिटी निकालना बता रहा हूँ कि जनरली क्या पार्ट रहेगा। तो आपने जैसे ही लेबर को दो गुने से और कैपिटल को दो गुने से बढ़ाया, ठीक है, तो इस केस में जनरली क्या बोल रहा है, यहाँ पे देखो टू एल ए और यहाँ पे देखो टू के बी, क्यों? क्योंकि फॉर्मूला क्या यही है, तो लेबर के आगे दो लगा दिया और कैपिटल के आगे दो लगा दिया, क्योंकि ये तो नॉर्मल फंक्शन था, लेकिन कॉब डगलस का फॉर्मूला ही होता है, तो आपने लेबर के आगे दो लगा दिया, कैपिटल के आगे दो लगा दिया। अब आपको पता है कि अल्फा है और ये बीटा है, ठीक है, और टू एल अंदर है, तो टू की पावर भी ए बन जाएगी और एल की पावर भी ए बन जाएगी, टू की पावर भी बी बन जाएगी और के की पावर भी बी बन जाएगी। अब ए तो बाहर है ही, ये रहा, ठीक है। अब आपको पता है कि जब बेस सेम होता है और बीच में आपको पता है कि देखो यहाँ पे जनरली ये मान के चलो इन टू का साइन आ रहा है, क्या आ रहा है आपका, इन टू का साइन आ रहा है। तो जब आपका बेस सेम होता है, देखो यहाँ पे भी सेम है, यहाँ पे भी सेम है, तो ये ए और बी मिलके क्या बन जाएगा, ए प्लस बी बन जाएगा। क्या बन जाएगा, ए प्लस बी। ये ए इधर आ जाएगा जो साइड में पड़ा हुआ था, या उधर ही रहने दो, बाद में सही कर लेना। पर आपको पता है कि देखो लेबर की पावर अल्फा और कैपिटल की पावर बीटा, ये यहाँ पे आ गए साइड में। तो आपको इससे क्या पता चला पर्टिकुलर फॉर्मूले से कि मैंने ये पार्ट तो सेम ही रखा, अभी मैंने आपको निकाल के बताया, क्या बताया, टू अल्फ़ा बीटा ऐसे था, फिर ये दे रखा था ए, फिर एल ए, फिर के बी, ये था, लास्ट में ये निकला। तो आपको पता है कि ये अप्रोच तो बाहर निकल के आई गई, तो जनरली क्या रह गया, ये रह गया। अब ये जो बता रहा है वो क्या बता रहा है, डिग्री ऑफ होमोजेनिटी बता रहा है, ये ये बोल रहा है। तो इसका मतलब क्या है, अगर सपोज करो ये वन आता है, क्या आता है, ये वन आता है, तो इसका मतलब क्या बोल रहा है, अगर लेबर कैपिटल को दो गुना से बढ़ाते हो तो टू की पावर वन होती है, तो इसका मतलब क्या होता है, टू ही होता है। तो इसका मतलब क्या है, अगर आप लेबर कैपिटल को दो गुने से बढ़ा रहे हो तो आउटपुट भी दो गुने से ही बढ़ेगा, मतलब कांस्टेंट, ठीक है। अब चलो मैं आपको बोलता हूँ कि मान लो आपने तीन गुने से बढ़ाया, लेकिन डिग्री क्या है, वन ही है, तो आउटपुट भी क्या होगा, तीन गुने से ही बढ़ेगा, क्योंकि थ्री की पावर वन मतलब क्या होता है, थ्री इंटू थ्री की पावर वन मतलब क्या होता है, थ्री होता है, और क्या सीधी सी बात है। पर सपोज करो आपने बोला कि सर अभी आपने थ्री की पावर वन बोला, थ्री आया, अगर यहाँ पे वन की जगह आप टू कर देते, मान लो कि इसका मतलब क्या हो गया, alpha plus beta is greater than one हो गया, मतलब टू हो गया। तो आप करो थ्री इंटू थ्री, थ्री की पावर टू मतलब क्या होता है, three into three, three square तो होता है, तो थ्री इंटू थ्री क्या हो गया, नाइन, क्या आ गया, नाइन। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आपने लेबर और कैपिटल का पार्ट तीन गुने से बढ़ाया, कितने से, तीन गुने से, तो जनरली ये कितना हो रहा है, नाइन टाइम्स बढ़ रहा है। यहाँ पे आपने तीन गुना बढ़ाया लेकिन ये नाइन टाइम्स बढ़ रहा है, किसकी वजह से, इसकी वजह से। तो वो किसकी वजह से हो रहा है, डिग्री की वजह से हो रहा है।
चलो नॉर्मल देख लीजिए, अभी आपने क्या बोला था कि दो गुने से यानी टू टाइम्स मैंने क्या करा, लेबर बढ़ाई और कैपिटल बढ़ाई। तो अगर मैं alpha plus beta is greater than one बोलता हूँ, मतलब टू बोल देता हूँ, मान लो यहाँ पे क्या बोल देता हूँ, या वन पॉइंट फाइव भी बोल देता हूँ, तो टू की पावर वन पॉइंट फाइव टिपिकल हो जाएगा, इसलिए टू की पावर टू ही बोल रहा हूँ कि दो गुने से मैंने अल्फा प्लस बीटा क्या बोल दिया, ग्रेटर देन वन है, जो कि कितना बढ़ा है, एक तरीके से टू बढ़ा है। डिग्री कितनी बढ़ी है, टू बढ़ी है, तो मैंने यहाँ लिख दी। और यहाँ पे मैंने क्या बोल दिया, लेबर कैपिटल को कितने से बढ़ाया मैंने, दो गुने से बढ़ाया। तो देखो टू इंटू टू कितने हो जाएंगे, फोर। तो इसका मतलब क्या है, मैंने लेबर कैपिटल को तो टू टाइम्स बढ़ाया, लेकिन वो फोर टाइम्स बढ़ गए। फोर अपॉन टू करो तो क्या आएगा आपका, टू ही तो आएगा। तो एक तरीके से आपको जनरली ये क्या बताती है, डिग्री ऑफ होमोजेनिटी बताती है। अगर इक्वल टू वन है तो डिग्री ऑफ होमोजेनिटी मतलब कांस्टेंट रहेगा, होमोजेनिटी का पार्ट क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। लेकिन अगर वो ग्रेटर देन हो गया तो होमोजेनिटी नहीं रहेगी, हम क्या बोल सकते हैं, इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल का पार्ट आ जाएगा या डिमिनिशिंग रिटर्न टू स्केल का पार्ट आ जाएगा। अगर आप टू की पावर के साथ ये बोल देते हो पॉइंट फाइव, तो अराउंड इसका मतलब क्या है कि अगर मैंने दो गुना लेबर और कैपिटल बढ़ाया तो इसका एक बार निकाल के देखना आप कैलकुलेटर से, समथिंग वन पॉइंट फोर कुछ आएगा। तो इसका मतलब क्या हो गया कि मैंने इनपुट दो गुने से बढ़ाया लेकिन आउटपुट सिर्फ वन पॉइंट फोर ही बढ़ रहा है, तो थोड़ा कम बढ़ रहा है, तो वो डिमिनिशिंग रिटर्न टू स्केल हो गई। क्या हो गई, डिमिनिशिंग रिटर्न टू स्केल। तो I hope आपको पता चल गया हो गया। अब देखो यही पार्ट यहाँ पे बोल रखा है कि A plus B greater than one तो increasing return to scale. Exam में आ जाता है याद रखना, A plus B equal to one constant return to scale, A plus B less than one decreasing return to scale. जब भी अजम्पशन लेंगे तो कॉब डगलस ने क्या बोला, हमेशा कांस्टेंट रहता है, लेकिन ज़्यादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है। तो वो लेकिन जो हम बोल रहे हैं वो किसके हिसाब से बोल रहे हैं, एक्चुअल सिचुएशन के हिसाब से बोल रहे हैं। लेकिन कॉब डगलस ने क्या बोला, जब भी डिग्री ऑफ होमोजेनिटी की बात करेंगे ए प्लस बी तो इक्वल टू वन होना चाहिए, यानी कांस्टेंट होना चाहिए। तो अजम्पशन में ये आना चाहिए कि आपका एग्जाम में आ गया कॉब डगलस प्रोडक्शन फंक्शन में जो इलास्टिसिटी है वो क्या होनी चाहिए, आपको मैं बोलूँ तो आप क्या बोलेंगे sir equal to one. Elasticity उसको क्या बोलते हैं हम, सब्सटीट्यूशन। इलास्टिसिटी ऑफ सब्सटीट्यूशन क्या होनी चाहिए, वन होनी चाहिए, याद रखना क्या होनी चाहिए, वन। अब देखिए क्या बोल रहा है कि जो आपने सी डी प्रोडक्शन फंक्शन मतलब कॉब डगलस प्रोडक्शन फंक्शन देखा, वो आपने देखा कि मल्टीप्लिकेटिव टाइप था, यानी उसमें पावर पावर का पार्ट आ रहा है जनरली, यानी हम बोल सकते हैं कि अल्फा के साथ और बीटा के साथ पावर का पार्ट आ रहा है, तो आप स्क्वायर कर रहे हो जो भी कर रहे हो वो पार्ट दे रखा था, और नॉन लीनियर फॉर्म में था, जनरल फॉर्म में। लेकिन अगर आप उसको लीनियर फंक्शन में कन्वर्ट करोगे तो वो एक तरीके से क्या लॉगरिदमिक फॉर्म में बन जाएगा। तो यहाँ पे आपको फॉर्मूला देखो, मैं एक बार लिख के बता देता हूँ कि जनरली ये था, कोई टिपिकल फॉर्मूला नहीं होता, सिंपल सा फॉर्मूला होता है। ए था, फिर एल ले लो और के ले लो, याद रखना, बस ये करना है। उसके साथ आपको पता है अल्फा बिठाना है और उसके साथ बीटा बिठाना है, नॉर्मल पार्ट। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जो अल्फा है ना और जो ये ए है, तो देखो ए के पास में लॉग लगा दो, ये बोल रहा है, देखो लॉग लगाया हुआ, फिर अल्फा को इधर पुट कर दो, और एल के साथ लॉग लगा दो लॉग एल, फिर के के पास में लॉग लगा दो और बी को क्या कर दो, इधर पुट कर दो। तो जनरली एक तरीके से ये लीनियर फंक्शन बन जाएगा। क्या बन जाएगा? तो आपसे अगर पूछे कि लीनियर फंक्शन में ये कन्वर्ट होता है नहीं होता, तो हम क्या बोलेंगे, कन्वर्ट हो सकता है। तो एक प्रॉपर्टी ये हो गई इसकी, ठीक। तो ये बोल रहा है कि ईजियर रहता है जब भी आप उसको क्या करते हो, लॉग लीनियर फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हो, तो कॉब डगलस फंक्शन को निकालना ईजी हो जाता है। तो देखो क्वांटिटी के आगे भी लॉग लगा दिया, ए के आगे भी लगा दिया, एल के आगे भी लगा दिया और बी के आगे भी लगा दिया, के के आगे भी लगा दिया। और जो अल्फा पावर थी वो आगे कर दी, यानी वो इंटू फॉर्म में हो गई, और बीटा भी क्या हो गई, इंटू फॉर्म में हो गई। अब लॉग की टेबल जनरली आपने देखी होगी, लेकिन देखो हमारे एग्जाम में तो आते नहीं है जनरली, क्योंकि क्या है कि अब लॉग की टेबल कहाँ कहाँ से कैसे कैसे अरेंज करेंगे इतने सारे स्टूडेंट, तो जनरली हमारे कभी भी ये पार्ट आता ही नहीं है। और आ भी गया तो उसमें कभी भी क्वेश्चन बेस ऐसा नहीं आता। आप जितने भी क्वेश्चन देखना तो उसमें ज़्यादातर ऐसा पार्ट नहीं आता। लेकिन क्या आता है, एवरेज आता है, मार्जिनल आता है। आपने बोला सर खूब सारे क्वेश्चन आए हैं, तो उसको मैं सॉल्व करना आपको बता ही दूंगा, जो इकोनॉमिक्स में आपको कवर कराऊंगा, जब मैं कॉस्ट वाले कराऊंगा, प्रोडक्ट वाले कराऊंगा, या आज की वीडियो में लास्ट वाला मैं आपको पार्ट बताऊंगा, तो उसमें भी मार्जिनल की दिक्कत होती है निकालने की, तो वो भी मेरे को नहीं आता इक्वेशन बना के निकालना, क्योंकि मैंने बताया मैं इकोनॉमिक्स बैकग्राउंड से नहीं हूँ। लेकिन मैंने दूसरा तोड़ निकाला हुआ है, उसके थ्रू आप आराम से उसको बना सकते हो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बोल रखा है property of C D production function, यानी property of Cobb Douglas production function का पार्ट दे रखा है। अब देखिए पहली प्रॉपर्टी क्या बोल रहा है, वही कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल होती है। अब देखो मैंने आपको बोला कि A plus B equal to one बोल रहा है कांस्टेंट, या इलास्टिसिटी ऑफ सब्सटीट्यूशन क्या बोल रहा है, इज इक्वल टू वन, वही बात है। होमोजीनियस फंक्शन होता है, ये तीन जनरली आप कॉमन याद रखा करो, ये तो होती है, लेकिन कुछ भी हो सकता है, बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है, लेकिन प्रॉपर्टीज़, तो इसका मतलब जो अजम्पशन इन्होंने मानी थी कि कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल होनी चाहिए, इलास्टिसिटी ऑफ सब्सटीट्यूशन क्या होना चाहिए, इक्वल टू वन होना चाहिए, अल्फा एंड बीटा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, अल्फा जो रिप्रेजेंट कर रहा है कि लेबर का जो आउटपुट निकला है ना अपना, तो उसमें से लेबर का कितना शेयर और कैपिटल का कितना शेयर है, labour and capital share of output respectively, एक तरीके से। फिर आपको यही पॉइंट इलास्टिसिटी के फॉर्म में बोल दिया, तो देखो क्या बोल दिया, alpha and beta are also elasticities of output with respect to labour and capital respectively. अभी मैंने आपको बताया भी था अल्फा का मतलब क्या है, नीचे परसेंटेज चेंज, ये बताया था ना, परसेंटेज चेंज इन लेबर, और ऊपर क्या बताया था, परसेंटेज चेंज इन आउटपुट, ठीक है। तो लेबर में चेंज होने से आउटपुट में कितना चेंज हुआ, तो वो क्या बताता है, इलास्टिसिटी बताता है एक तरीके से, आउटपुट इलास्टिसिटी बोलते हैं ना, तो जनरली वही बता रहा है। If one of the input is zero, output will also be zero, क्योंकि आपको पता है कि एक तरीके से कॉम्बिनेशन में सात काम आ रहे हैं। आपको पता है कि जैसे अल्फा कितना निकला पॉइंट सेवेंटी, और अगर मैं कांस्टेंट की बात करता हूँ तो बीटा क्या होगा पॉइंट थर्टी। और हाँ एक और चीज़ याद रख लेना, अगर कांस्टेंट होता है तो आपको पता है कि अल्फा पॉइंट सेवेंटी है, तो आप क्या है बीटा को ऐसे भी डिनोट कर सकते हो वन माइनस अल्फा, क्योंकि वन में से पॉइंट सेवेंटी गए तो क्या बचा पॉइंट थर्टी। लेकिन कब होगा, जब कांस्टेंट होगा, जब इक्वल टू वन। बीटा कब होगा, यानी बाकी बैलेंस पार्ट बीटा का कब होगा, जब वो कांस्टेंट होगा। अगर वो कांस्टेंट नहीं होता, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग होता है, तो हमें पता है एक से ज़्यादा हो सकता है, तो ये फॉर्मूला बकवास है, दरा का दरा है। लेकिन अगर कांस्टेंट है तो उस केस में ये फॉर्मूला बढ़िया है। तो कभी भी अगर आपके एग्जाम में आ जाए कि ये Linear Homogeneous फंक्शन है, Linear Homogeneous मतलब क्या होता है, जितने प्रपोर्शन में आपने इनपुट बढ़ाया उसी प्रपोर्शन में आपका आउटपुट बढ़ रहा है, या जितने प्रपोर्शन में इनपुट कम किया उतने में ही आपका आउटपुट कम हो रहा है, तो उसे हम बोलते हैं Linear Homogeneous. जो कि मैंने बोला था कि पांचवें पॉइंट में आपको सिखाऊंगा, पांचवा है फंक्शन। लेकिन अभी जो आपने कांस्टेंट सीखा वो जनरली क्या था, लीनियर ही था, कि अगर मैंने अपना दो गुना क्या कर दिया, इनपुट बढ़ाया लेबर कैपिटल, तो मेरा आउटपुट भी दो गुना बढ़ेगा, क्योंकि ऊपर क्या आ रहा है, डिग्री वन आ रही है, क्या आ रही है, यानी क्या आ रही है, कांस्टेंट आ रही है। अगर मैंने तीन गुना बढ़ाया तो ऊपर डिग्री वन ही आ रही है, तो मेरा आउटपुट भी तीन गुना ही बढ़ेगा, वो जनरली क्या है, कांस्टेंट है। ये चार पॉइंट हो गए। ये भी हो गया कि अगर एक इनपुट जीरो है, लेबर जीरो है और कैपिटल आप लगा रहे हो, तो ऐसा नहीं हो सकता आउटपुट निकलेगा ही नहीं। या हम बोलेंगे कि लेबर लगा के रखी हुई और कैपिटल जीरो है तो आउटपुट निकलेगा ही नहीं। Expansion path generated by C D function is linear and it passes through the origin. तो ये बोल रहा है कि ओरिजिन से पास होके जा रहा है। जो भी आपका एक्सपांशन पाथ था, जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया ना, तो वो जरा जरा सा पार्ट आपको बस क्या करना है, मैंने बताया कुछ फिफ्टी परसेंट पार्ट आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें रटना पड़ेगा। अब एम पी ऑफ लेबर का मतलब क्या होता है, आपको पता है कि एम पी ऑफ लेबर का मतलब क्या है, change in Q change in L, ऊपर अभी फॉर्मूले में बताया था ना, तो वही दे रखा है, is equal to increase in output when the labour input is increase by one unit. मतलब लेबर को एक यूनिट बनाने से आउटपुट में कितना चेंज हुआ, ये आ गया आपका, ठीक। अब अगर आपको मैंने बताया कि फॉर्मूले से याद रखना है दूसरे से, तो मैंने आपको बताया था ए के साथ क्या करोगे, into A P L, alpha के साथ इंटू ए पी एल, और अगर एम पी के बोलोगे तो बीटा के साथ into A P K, average product of labour, और एम पी के जब कैपिटल की बात करेगा तो एवरेज प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल। और आपको पता है कि अल्फा लेबर से रिलेटेड है और बीटा कैपिटल से रिलेटेड है, नॉर्मल लॉजिक। तो ऐसे आपको याद रख लेना है। या ऊपर मैंने एक और फॉर्मूला बता रखा था तो वो पर्टिकुलर वो देख लेना आप, ठीक है। मार्जिनल प्रोडक्ट ऊपर लिखा रखा है आपको पता है तो। फिर एवरेज प्रोडक्ट कैसे निकलता है, ये बोला is equal to ratio between output and labour. आप बताइए, अभी आपने क्वांटिटी का फॉर्मूला देखा, तो अगर क्वांटिटी को आप लेबर से डिवाइड करोगे तो एवरेज तो निकलता है। आपने पहले की वीडियो में एवरेज प्रोडक्ट नहीं निकालना सीखा क्या, कि अगर वेरिएबल फैक्टर चेंज होता है तो उसके हिसाब से टोटल प्रोडक्ट चेंज होता है, या हम बोलते हैं मार्जिनल प्रोडक्ट एक तरीके से क्या है, शुरू में बढ़ता है फिर गिरता हुआ जाता है और जीरो आके नेगेटिव हो जाता है, वो आपने लॉ ऑफ वेरिएबल में देखा। तो आपको पता है कि टोटल प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है, क्वांटिटी या आउटपुट, और डिवाइड बाई लेबर करोगे तो एवरेज प्रोडक्ट पर लेबर आ जाएगा, एवरेज प्रोडक्ट। अब आप बोलोगे सर क्वांटिटी की जगह वो पुट कर सकते हैं क्या फॉर्मूला? हाँ, क्वांटिटी इसका कॉब डगलस का फॉर्मूला क्या था, ए एल अल्फा, एल की पावर अल्फा और क्या बोलते हैं के की पावर बीटा, ये फॉर्मूला पुट कर दो। तो क्वांटिटी की जगह फॉर्मूला पुट कर दो, नीचे एल रख दो, तो ये भी बन जाएगा। तो नॉर्मल ऐसे इस तरीके से बन जाते हैं, यही दे रखे हैं आपको। फिर लास्ट के दो क्या दे रखे हैं ये देख लेते हैं।
देखो ये बोल रहा है कि अल्फा अपॉन बीटा का रेशो है ना, एक तरीके से फैक्टर इंटेंसिटी बताएगा। अल्फा मतलब लेबर और बीटा मतलब कैपिटल। तो अगर मान लो कि ये पॉइंट सेवेंटी है, ठीक है, अल्फा, और ये पॉइंट फिफ्टी है, पॉइंट थर्टी फाइव है, तो आपको पता है कि जैसे आपने डिवाइड किया टू आया, टू का मतलब क्या हुआ, जितना हायर रेशो होगा ऊपर वाला, more labour intensive is the technique, मतलब लेबर का ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है। और जितना ऊपर का लोअर होता, मतलब मान लो उल्टा होता, point thirty five one point seventy, मतलब पॉइंट फाइव आता आपका, तो उस केस में हम क्या बोलेंगे कि नीचे का पार्ट ज़्यादा है, मतलब कैपिटल का पार्ट ज़्यादा है। तो जितना लोअर रेशो होगा उतनी ही कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक ज़्यादा होगी, क्योंकि नीचे के ज़्यादा था। अभी हमारे केस में क्या लेबर ज़्यादा है, तो इस केस में हमारा टू आ रहा था। इसी तरीके से आपको बोल रखा है कि ये होमोजेनियस प्रोडक्शन फंक्शन के फॉर्म में एक्ट करेगा, whose degree can be calculated by the value obtained after adding value of A and B। आपको मैंने बताया था होमोजीनियस कैसे, कि आपका फॉर्मूले में चेंज नहीं होगा और जो फैक्टर है वो बाहर निकल के आ जाएगा टू अल्फा बीटा। आपने बोला कि सर आपने टू क्यों पुट करा, तभी मैंने बोला कि इकोनॉमिक्स में एक फंक्शन होता है लैम्डा, अगर आप लैम्डा पुट करोगे तो यहाँ पे क्या आएगा, एक बस ये लैम्डा का साइन आ जाएगा, यही तो आएगा। तो यहाँ पे टू की जगह थ्री भी पुट कर लो, फोर भी पुट कर दो, क्या हुआ, आपने बोला कि टू का मतलब क्या है, लेबर कैपिटल को आपने कितने गुने से बढ़ाया, लेकिन वो किस पे डिपेंड कर रहा है, आउटपुट अल्फा और बीटा की इंटेंसिटी पे, वो फैक्टर इंटेंसिटी होती है कि किस तरीके से वो काम आ रहा है। तो if the resultant value A plus B equal to one है, तो ये क्या बताएगा, डिग्री ऑफ होमोजेनिटी क्या है, वन है, और कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल बताएगा। देखो वापस से आ गया ना, तो इस तरीके से आपको याद रखना है। अब देखो मैंने आपको बोला आप एक और बार पीडीएफ देखोगे, वीडियो देखोगे, तो आपको क्या हो जाएगा, आपके माइंड में रट जाएगा। एग्जाम के लास्ट टाइम पे क्या करना, उसके पॉइंट देख जाना पीडीएफ के, जो ये रेड रेड टिक्की में, तो आपके माइंड में आ जाएंगे सारे पार्ट, ठीक। अब देखिए किसने दिया, किसने इवॉल्व किया, डब्ल्यू वासले लियोन्टफ ने। इसने बोल दिया कि जो इनपुट है ना उसका फिक्स प्रपोर्शन यूज़ किया जाता है और कोई भी सब्सटीट्यूटेबिलिटी इनके बीच में नहीं होती। मतलब अगर मान लो कि लेबर और कैपिटल की बात कर रहे हैं तो ये एक तरीके से क्या कॉम्प्लीमेंट्री है, क्या है, तो ये वो क्या अज्यूम करता है, strict complementarities of factor production, मतलब लेबर और कैपिटल। यानी अगर मैंने बोला कि एक लेबर और दो कैपिटल है, तो जैसे मैंने दूसरा लेबर बढ़ाया तो चार कैपिटल हो जाएगी ऐसे। या उल्टा बोल दीजिए, ऐसे बोल दीजिए कि अगर मैंने कैपिटल दो यानी दो मशीनरी और खरीदी तो मुझे एक और लेबर की ज़रूरत होगी, तो दो लेबर हो जाएंगे। पर रेशो देखो क्या हो गया, वन इज टू टू ही, तो ये एक फिक्स प्रपोर्शन में आ गया, क्या आ गया, तब इसको हम क्या बोलते हैं, it uses fix proportion of input having no substitutability between them, ठीक है। It implies that if input output ratio is independent of the scale of production, there is existence of Leontief production function. तो बोला Leontief production function कब होता है, जब ये जो इनपुट लगा है इसका फिक्स प्रोपोर्शन है और आउटपुट से, ठीक है, इन सॉरी इनपुट और आउटपुट का जो रेशो आएगा उससे स्केल ऑफ प्रोडक्शन का ज़्यादा लेना देना नहीं है। जैसे हमने ऊपर देखा था कि A plus B equal to one, ये तो वो एक तरीके से हमारी क्या बता रही थी, कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल या इंक्रीजिंग या डिमिनिशिंग बता रही थी। लेकिन यहाँ पे बोल रहा है कि जो भी इनपुट आउटपुट रेशो आप लगा रहे हो, लेबर कैपिटल का जो आपने पार्ट लगाया और जो आउटपुट निकला तो उसका जो रेशो है उसका स्केल ऑफ प्रोडक्शन से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन ये लेबर कैपिटल साथ में काम आ रहा है। तो एक एग्जाम्पल के फॉर्म में मैं आपको बोलूँ, नीचे भी यही दे रखा है मैंने कि अगर मैं कार बनाने का काम करता हूँ तो मुझे पता है कि उसमें क्या है, टायर्स डलते हैं और साथ में क्या डलती है, स्टीयरिंग व्हील डलता है, ऐसे कुछ बोलते हैं, स्टीयरिंग डलता है, ठीक है। देखो कार की नॉलेज नहीं है अपने पास, कार नहीं है इस चक्कर में इतना ज़्यादा, तो मेरे पास कार नहीं है तो मेरे को नॉलेज भी नहीं है, क्योंकि मैं क्या करता हूँ, अपन बोलते हैं ना, जैसे हम बोलते हैं कि ज़्यादा जैसे चीज़ों पे ध्यान नहीं देता, तो पर्टिकुलर मैं भी क्या करता हूँ, ऐसी चीज़ों पे ध्यान नहीं देता क्योंकि मेरे पास है ही नहीं, तो मेरे को इतनी इच्छा भी नहीं होती। जैसे धीरे धीरे करके क्या होगा, आप बोल सकते हो कि मनी इनकम बढ़ती जाती है, वैसे वैसे इच्छा होती जाती है, लेकिन अभी इतनी इच्छा है नहीं। तो टायर और स्टीयरिंग का पार्ट बोल रहे हो तो देखो चार टायर ये काम आएंगे और एक स्टीयरिंग होगी, तो आपको पता है कि एक कार बनने में जनरली ये काम आएगा। अब ये थोड़ी बोलोगे कि दो कार है तो सिर्फ है ना तीन टायर और ले लो, नहीं, आपको पता है कि चार टायर और चाहिए होंगे और एक स्टीयरिंग और चाहिए होगी। तो इसका मतलब क्या हुआ, पहले फोर और वन था, जैसे आपने एक और कार बनाई तो आपको पता है कि इसका पार्ट और इसका पार्ट दोनों एक साथ काम आया, तो वो कॉम्प्लीमेंट्री हुआ ना। ये थोड़ी कि एक स्टीयरिंग के लिए टायर को कम कर दिया, ऐसा नहीं है, सब्सटीट्यूट थोड़ी है, वो कॉम्प्लीमेंट्री पार्ट है, तो वही इसमें बोल रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे यही बोल रहा है, it assume strict complementarity of factor production. Leontief production function is also called fix proportion production function. इसका फॉर्मूला ऐसे दे रखा है, देखो ये M I N minimum Z one A Z two B, Q का मतलब quantity of output produce, Z one मतलब utilised quantity of input one, जैसे मेरे वाले केस में क्या था टायर, और दूसरा क्या था इनपुट टू, जेड टू क्या था स्टीयरिंग व्हीकल। तो यहाँ पे एग्जांपल में यही बोल रखा है। और याद रखना ए और बी क्या है, ये कांस्टेंट है। Tyres and steering wheels are used for producing car, in such case the production function can be as follows. ये आपका नॉर्मल ऊपर वाला फॉर्मूला आ गया। अब आपका एग्जाम में देखना, याद रखना कभी कभी क्या होता है ये फॉर्मूला भी सीधा आ जाएगा और बोलेगा ये किससे रिलेटेड है, तो याद रखना लियोन्टिफ। अगर आप कभी भूल जाते हो तो एम आई एन याद रखना, तो एम आई एन हमेशा किस पे लगता है, लियोन्टिफ में लगता है। तो देखो नंबर ऑफ टायर यूज्ड इसकी जगह जेड वन की जगह और जेड टू की जगह नंबर ऑफ स्टीयरिंग यूज्ड, तो मिनिमम, तो minimum number of tyre used और नंबर ऑफ स्टीयरिंग यूज्ड, तब जाके एक क्वांटिटी पता चलेगी कि हाँ इतनी आउटपुट निकलता है। तो आप देख सकते हो कि इनपुट और आउटपुट का रेशो एक तरीके से स्केल को डिटरमिन नहीं कर रहा, किसको, स्केल को डिटरमिन नहीं कर रहा कि प्रोडक्शन की स्केल जनरली क्या होगी। वो तो जनरली काम आएगा ही आएगा, बोल रहा है कि एक कार है तो उसमें ये पर्टिकुलर काम आएगा ही आएगा। तो ये लियोन्टिफ का था, तो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था। अब है आपका C E S, constant elasticity of substitution production function.
देखिए अब है ना, जैसे कांस्टेंट इलास्टिसिटी सब्स्टिट्यूशन नाम से पता चल रहा है, तो इसमें भी क्या बोल रहा है कि कांस्टेंट इसने बोला, किसने बोला, एरो, चेनरी, मिनास एंड सोलो ने डेवलप किया ये वाला फंक्शन, याद रखना, ये मैंने बोल दिया लाइन है ना, तो ये चारों का नाम याद रख लेना। इन्होंने एक तरीके से क्या करा, इसको डेवलप किया। तो उन्होंने क्या बोला कि जिस हिसाब से हम क्या करते हैं प्रोडक्शन में इनपुट लगाते हैं, यानी इनपुट को चेंज करते हैं, उसी प्रोपोर्शन में आउटपुट कांस्टेंट चेंज होना चाहिए, तब इसका नाम क्या है, कांस्टेंट इलास्टिसिटी सब्स्टिट्यूशन। लेकिन कुछ भी हो सकता है, तो इसका मतलब क्या हो गया, आपको वहाँ पे मैंने बताया था कि अल्फा और ग्रेटर बीटा ग्रेटर देन क्या होते हैं, जीरो होते हैं, क्या होता है, ग्रेटर देन जीरो होते हैं। लेकिन आप बोल सकते हो कि उसमें लेस देन क्या होता है, वन होता है, greater than zero but less than one, ये होते हैं याद रखना, जब आपने फर्स्ट वाला पार्ट देखा कॉब डगलस में। लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे आपका मान लो वहाँ पे इलास्टिसिटी क्या आती थी वन, लेकिन यहाँ पे आपकी इलास्टिसिटी वन भी आ सकती है, जीरो भी आ सकती है, इन्फिनिट भी आ सकती है। इन्फिनिट हमेशा किसके केस में आती है, परफेक्ट, किसके केस में, परफेक्ट सब्सटीट्यूट के केस में, याद रखना है ना। इन्फिनिटी जीरो किसके केस में आती है, कॉम्प्लीमेंट्री प्रोडक्ट के केस में, किसके केस में, कॉम्प्लीमेंट्री प्रोडक्ट के केस में। तो जनरली ये आता है पार्ट इसमें। फिर इसके बाद आपको फॉर्मूला दे रखा है, ऊपर चाहे पढ़ के देख लेना, यहाँ पे यही बोल रखा था जो मैंने बोला, production function shows a constant change produce in the output due to change in the input of the production. इसको हम होमोहाइप्लेजिक प्रोडक्शन फंक्शन के नाम से भी जानते हैं। एरो, चेनरी, मिनास एंड सोलो ने इसको डेवलप किया था, इसको ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पे के आ रहा है, यहाँ पे एल आ रहा है, इधर एल आ रहा है, इधर के आ रहा है। आपका जब पिछले एग्जाम में क्वेश्चन आया था, दिसंबर 19 में क्वेश्चन आया था, तो उसमें बस ये पर्टिकुलर पूरा का पूरा फंक्शन दे दिया और बोल दिया कि चार आपको प्रोडक्शन फंक्शन दे रखे हैं, कौन सा है, तो आपको बस क्या नाम बताना था, सी ई एस प्रोडक्शन फंक्शन बताना था ऐसे, ठीक है। तो ये आपकी प्रॉपर्टी आ सकती है या पर्टिकुलर ये पार्ट आ सकता है। अब देखिए मैंने कहीं से इसका बस बेसिक पार्ट ये सीखा कि अगर ये वन जो आ रहा है ना वन, तो ये वन जो बता रहा है ये कांस्टेंट बता रहा है, क्योंकि देखो आपको बताया कि इन्होंने क्या बोला, कांस्टेंट होना चाहिए, तो इन्होंने वन दे दिया, लेकिन इसकी जगह we put होता है, क्या होता है वी, या जैसे इस टाइप का बना हुआ रहता है ना, तो इस टाइप का बना हुआ रहता है जनरली पार्ट, तो आपको पता है कि ये पार्ट आता है, तो ये वी अपॉन बीटा होता है एक तरीके से। या कभी कभी आप बीटा को लोग देखना कि थीटा नाम भी दे देते हैं, क्या देते हैं, थीटा, तो ऐसे भी आपको क्या दिखता है, फॉर्मूले में दिखता है, तो वो गलत नहीं है, याद रखना। बीटा की जगह क्या आता है, थीटा लिखा हुआ आता है, ए, ए नॉर्मल ए ऐसे भी लिखा हुआ आता है, और अल्फा एक ही बात है अभी हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से, तो, तो आप कैसे भी कीजिए। अभी देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, वन की जगह क्या आ गया, वी आ गया, तो अगर वी इक्वल टू वन है तो क्या बोलोगे, कांस्टेंट, क्या बोलोगे, कांस्टेंट। तो जैसे वहाँ डिग्री क्या थी कॉब डगलस में, अल्फा प्लस बीटा, वो डिग्री थी, यहाँ पे डिग्री क्या है, ये वाली है सी एस में, ठीक है। तो अगर v is greater than one आ गया, यानी क्वेश्चन में आपको यहाँ पे क्या बोल दिया, यानी सपोज करो कि एक क्वेश्चन आ गया पास्ट ईयर का, पास्ट ईयर नहीं, यानी आगे आने वाले एग्जाम में आ गया, जिसमें आपको बोल दिया कि 1.5 है यहाँ पे, या 1.2 है, या 2 है, 3 है, ऐसे दे दिया, तो उस केस में आपको क्या बताना पड़ेगा, इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल, क्या बताना पड़ेगा, क्योंकि v is greater than one है। अगर v is less than one आ गया, क्या आ गया, लेस देन वन आ गया, तो लेस देन वन का मतलब मान लो कि पॉइंट फाइव आ गया, पॉइंट एट्टी आ गया, तो यहाँ पे पॉइंट एट्टी लिखा गया, तो आप क्या बोलेंगे, डिमिनिशिंग रिटर्न टू स्केल है। इस तरीके से याद रखना। और देखो आपको पता है कि यहाँ पे जैसे अल्फा है तो ये वन माइनस अल्फा क्यों कर रखा है, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे ये वन पुट करता है, क्या पुट करता है, वन। तो वन का मतलब क्या हुआ, अगर अल्फा पॉइंट सिक्सटी है तो वन माइनस अल्फा मतलब क्या हो गया, बीटा, वो कितनी होगी, पॉइंट फोर्टी होगी। तो ये फॉर्मूले का एक फंक्शन बना के बैठा है जिसमें आपको बोल रहा है कि ये कांस्टेंट है, क्या है, कांस्टेंट है तभी, ठीक है। अब देखो आपको पता है कि अल्फा यानी एक पॉजिटिव पैरामीटर होता है जिसको मैंने आपको बताया क्या बोलते हैं, एफिशिएंसी पैरामीटर भी बोलते हैं, जो टेक्नोलॉजिकल चेंजेस और ऑर्गेनाइजेशनल एस्पेक्ट के बारे में बताएगा। मैंने आपको ऊपर सिखाया था किस वाले पार्ट में, कॉब डगलस में, कि एक तरीके से फैक्टर प्रोडक्टिविटी होती है जहाँ पे आपको पता है कि एक कंपनी क्या कर रही है, वन थाउजेंड यूनिट प्रोड्यूस कर रही है और दूसरी उन्हीं लेबर और कैपिटल के थ्रू दो हज़ार यूनिट प्रोड्यूस कर रही है। क्यों? क्योंकि टेक्नोलॉजिकल चेंजेस उसके ज़्यादा हैं या ऑर्गेनाइजेशनल एस्पेक्ट अच्छा है, यानी हम बोल सकते हैं वर्कर की एफिशिएंसी अच्छी है, तो प्रोडक्टिविटी ज़्यादा निकाल के दे रहे हैं। तो ये A is greater than zero positive रहेगा। और अल्फा देखो क्या बोल रखा है, alpha is greater than zero less than one, beta is greater than minus one, beta is greater than minus one. तो यानी माइनस वन से ग्रेटर मतलब क्या हो गया, minus point eighty, minus point fifty, minus point thirty, फिर माइनस का पॉइंट टेन, कुछ भी बोलिए तो आपको पता है कि माइनस वन क्या होता है, सबसे नीचे होता है। अगर जो मैं minus point eighty, point seventy बोल रहा हूँ तो पॉइंट एट्टी माइनस के बड़े हैं, ठीक है, पॉइंट टेन माइनस का माइनस वन से बड़ा है, प्लस का वन माइनस वन से बड़ा है। तो आपको पता है कि B is greater than minus one मतलब क्या हो गया कि ये भी पॉजिटिव भी हो सकता है और माइनस वन के नेगेटिव के अंदर है, point seventy, point sixty, point thirty, point forty ऐसा पार्ट हो सकता है बीटा। तो यहाँ पे आपको क्या बोल रखा है, where Q is the total output, K capital है, एल लेबर है, ए का मतलब क्या हो गया, एफिशिएंसी पैरामीटर जो मैंने आपको बताया, इसका मतलब क्या है, टेक्नोलॉजिकल या ऑर्गेनाइजेशनल चेंज होते हैं तो एफिशिएंसी पैरामीटर भी क्या होता है, प्रोडक्शन फंक्शन को शिफ्ट करता है और प्रोडक्शन फंक्शन बढ़ता है। अल्फा हमेशा किसकी बात करेगा कि जो भी आपका टोटल आउटपुट निकला उसमें से कैपिटल इंटेंसिटी फैक्टर कितना था। अल्फा किसकी बात करता है, कैपिटल इंटेंसिटी फैक्टर। इसका मतलब अल्फा जनरली बताएगा डिस्ट्रीब्यूशन पैरामीटर है और कैपिटल इंटेंसिटी फैक्टर है, coefficient concern with relative factor share in the total output. तो अल्फा एक तरीके से कैपिटल इंटेंसिटी फैक्टर का पार्ट बताएगा टोटल में, और बीटा हमेशा सब्सटीट्यूशन पैरामीटर है जो कि एक तरीके से इलास्टिसिटी को डिटरमिन करेगा। बीटा हमेशा किसको डिटरमिन करेगा, इलास्टिसिटी को डिटरमिन करेगा। देखिए अब मैंने क्या करा कि यहाँ पे फॉर्मूला भी लिख दिया है ताकि आपको दिक्कत नहीं हो, तो बीच में मैंने वीडियो पॉज करके फॉर्मूला लिख दिया। जनरली मैं वीडियो पॉज करना प्रेफर नहीं करता, लेकिन फिर भी आपको ये बताने के लिए मैंने कर दिया। तो देखो बोला in the C S production function the elasticity substitution is constant and not necessarily equal to unity. तो इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी जो भी सब्सटीट्यूशन बोल रहा है वो जनरली क्या रहती है आपकी, कांस्टेंट रहती है।
और ज़रूरी नहीं कि इक्वल टू यूनिटी हो, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि देखो इक्वल टू यूनिटी का पार्ट हो गया तो अच्छी बात है, कांस्टेंट रहेगी एक तरीके से। अगर इलास्टिसिटी इक्वल नहीं रहती तो वो क्या रह सकती है, जीरो भी रह सकती है और इन्फिनिट भी रह सकती है। ये बोल रहा हो सकती है, एक से ज़्यादा भी हो सकती है, एक से कम भी हो सकती है। एक से ज़्यादा है तो इन्फिनिटी तक भी जा सकती है, पर वो कब, परफेक्ट सब्सटीट्यूट के केस में। और एक से कम और जीरो तक कब जा सकती है, जब जीरो का पार्ट कब होगा, जब कॉम्प्लीमेंट्री का पार्ट होगा। ठीक है, यानी जो इनपुट है यानी फैक्टर प्रोडक्शन है वो एक तरीके से क्या कॉम्प्लीमेंट्री है, और अगर वो परफेक्ट सब्सटीट्यूट है तो उस केस में क्या होगा, इन्फिनिट चले आएगा। और अगर नॉर्मल सब्सटीट्यूट है मतलब इम्परफेक्ट है तो उस केस में तो आपका जो नॉर्मल आपको मिल रहा था कैसे भी जा सकता है, एक से थोड़ा ज़्यादा या कम, वो एक तरीके से उनकी इंटेंसिटी के बेसिस पे होगा। लेकिन हम नॉर्मल फंक्शन के फॉर्म में क्या बोलते हैं, वो वन हो सकती है, लेकिन यहाँ पे क्या बोल दिया, वन भी हो सकती है, इन्फिनिट भी हो सकती है और जीरो भी हो सकती है, ऐसे बोल दिया। अब देखो percentage change in K upon L ratio, K का मतलब क्या होता है कैपिटल, एल का मतलब क्या होता है लेबर, और नीचे क्या बोल दिया percentage change in M R T S, marginal rate of technical substitution. देखो परसेंटेज चेंज कैसे, मान लो कि आपको marginal rate of technical substitution पता है कि इसका मतलब क्या होता है, लेबर को एक बढ़ाने से कैपिटल में कितना हुआ, फाइव का चेंज हुआ, ठीक है। फिर लेबर को एक बढ़ाने से कैपिटल में कितना, फोर का चेंज हुआ, डिमिनिशिंग की बात बता रहा है। तो अब आप सोचिए कि एम आर टी एस का मतलब क्या है, फाइव और फोर है, कि पहले फाइव थी अब फोर हो गई, तो फाइव से फोर कितनी चेंज हुई, वन। पिछला बेस क्या है five, one upon five into hundred करोगे तो क्या आएगा ट्वेंटी परसेंट, क्या आएगा ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। तो जनरली नीचे आपका क्या आ जाएगा, ट्वेंटी परसेंट आ जाएगा, ऐसे बोल रहा है। Percentage change in K L ratio क्या होता है, पहले वाले का के अपॉन एन एल निकालो और दूसरे वाले का के अपॉन एल निकालो, फिर उसमें क्या चेंज हुआ वो देखो। इसका मतलब क्या है, जैसे अभी मैंने आपको बताया वन इस टू फाइव, जैसे ही आपने एक और करा तो क्या हो गया वन इस टू फोर, ये तो पार्ट आया। तो ये बोल रहा है कि पहले वाले का कैपिटल अपॉन लेबर निकालो और दूसरे वाले का, जैसे हमने क्या बोला कि वन पे फाइव था और जैसे ही हमने एक और कैपिटल बढ़ाई तो वो फाइव से कितनी हो गई, एक तरीके से हमने कितनी छोड़ी, फोर छोड़ दी, या जो भी पार्ट था एक तरीके से फोर छोड़ दी तो वो कितनी रह गई, वन रह गई, ऐसे बोल लो क्योंकि मैंने बिल्कुल कम कर दिया। तो आपको पता है कि एक तो ये पार्ट आ जाएगा और एक पार्ट ये पार्ट आ जाएगा, तो एक के अपॉन एल ये और एक के अपॉन एल ये। जैसे ये जो पार्ट आया उसमें जो चेंज हुआ, यानी जो भी पार्ट निकला उसमें जो चेंज हुआ उसका परसेंटेज निकालना पड़ेगा। तो मान लो अगर ट्वेंटी परसेंट आया ऊपर वाला भी तो ट्वेंटी और ट्वेंटी वन। अगर मान लो कि आपको मैं बोलता हूँ कि जीरो आता है जनरली, आपको पता है कि जब आप यहाँ पे टेन लिखते हो और यहाँ पे जीरो लिखते हो तो इसका मतलब क्या है, एक तरीके से आपका पार्ट क्या आएगा, इन्फिनिटी आएगा। अब इसका लॉजिक पता है आपको क्यों? क्योंकि देखो के एल रेशो तो मान लो जैसे भी निकल गया वो तो कुछ ना कुछ परसेंटेज निकलेगा ही निकलेगा, क्योंकि यहाँ पे हम चेंज की बात नहीं कर रहे हैं, याद रखना हम change in K upon change in L नहीं बोल रहे हैं, हम बोल रहे हैं कि के एल रेशो में क्या परसेंटेज चेंज आ रहा है। मतलब पहले वाले पार्ट में के अपॉन एल क्या था, लेकिन जैसे ही हमने लेबर बढ़ाया तो कैपिटल थोड़ी कम हुई होगी। तो मान लो कि पहले कैपिटल ट्वेंटी थी और एक लेबर था तो ये था, जैसे ही हमने एक और लेबर बढ़ाया यानी दो लेबर हो गए तो कैपिटल मान लो कितनी हो गई फिफ्टीन, तो कुछ ना कुछ तो रेशो रहेगा ही रहेगा।
ठीक, अब जो भी रेशो निकला उसके बीच में क्या परसेंटेज आया, पर्टिकुलर बात कर रहा है। वैसे ही मान के चलो कि अभी हम क्या बोल रहे हैं, जो भी एम आर टी एस की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, एम आर टी एस की। तो आपको पता है एम आर टी एस कैसे बनता है, ऐसे बनता है, ठीक है, marginal rate of technical substitution ऐसे बनता है, सॉरी ऐसे बनता है, ठीक। आइसोक्वेंट कर्व की बात करते हैं तो जनरली आपको पता है कि इस तरीके से बनता है। तो लेकिन जो परफेक्ट सब्स्टिट्यूशन की बात करते हैं तो उसमें क्या होता है, आपको स्ट्रेट लाइन मिल सकती है। क्यों? क्योंकि आपको मैंने अभी क्या बताया कि जैसे ही आपने एक लेबर चेंज किया तो कैपिटल में कितना चेंज हुआ, मान लो फाइव, ये बोल रहे हो। लेकिन जैसे उसके बाद आपने एक लेबर चेंज करा, वापस कैपिटल में चेंज कितना हुआ, अगर फाइव होता है तो उस केस में आपको क्या पता चल रहा है एक तरीके से, देखो एम आर टी एस पहले भी फाइव था, अभी भी फाइव है, तो चेंज कितना हुआ, फाइव से फोर थोड़ी हुआ, फाइव से फाइव, तो मतलब क्या हो गया जीरो, और पिछला बेस क्या है फाइव इंटू हंड्रेड। जैसे आपने वो change in Q upon Q into hundred करते हो ना, तो आप क्या बोलते हो कि अभी जो एम आर टी एस में चेंज हुआ वो कितना हुआ, तो change in M R T S upon पिछला M R T S base into hundred, यही तो बोलते हो, change in M R T S upon M R T S into hundred. तो आपको पता है कि पाँच से पाँच कितना हो गया जीरो, पिछला एम आर टी एस कितना था फाइव इंटू हंड्रेड, तो zero point five into hundred क्या आएगा, जीरो ही तो आएगा। तो जब आपको पता है कि नीचे जीरो और ऊपर कुछ ना कुछ रेशो होगा, मान लो पाँच परसेंट होगा, तो फाइव अपॉन जीरो करोगे तो क्या आएगा, इन्फिनिटी आएगा, इस तरीके से। और जब कैपिटल अपॉन लेबर रेशो की बात करता है तो आपको पता है जब कॉम्प्लीमेंट्री होता है क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट्री। तो कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब क्या होता है, आपको कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब भी पता है कि जब पिछला के अपॉन एल था और इस वाला के अपॉन एल था, दोनों पार्ट सेम निकलेगा तो प्रोपोर्शन सेम ही आएगा। देख लीजिए, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि कैपिटल कितनी थी, मान लो लेबर दो थी और कैपिटल कितनी थी, टेन थी, कितनी थी टेन। अब मान के चलिए अगर कॉम्प्लीमेंट्री की बात करते हो तो अगर आपने लेबर चार कर दी, दो और बढ़ा दी, तो कैपिटल मान लो कितनी बढ़ जाएगी, ट्वेंटी। अब प्रपोर्शन करके देखो कितना है कैपिटल लेबर का, टेन अपॉन टू कितना होता है फाइव, और यहाँ पे देखिए कितना होता है twenty upon four, five. Five से फाइव कितना चेंज हुआ जीरो, पिछला बेस कितना है five, zero point five into hundred करोगे तो क्या आया जीरो ही आया। तो ऊपर जीरो और नीचे एम आर टी एस का कुछ ना कुछ तो पार्ट होगा ही होगा, मार्जिनल रेट ऑफ टेक्निकल का, या नहीं भी हो तब भी आपको पता है कि अगर ऊपर जीरो आता है और कुछ भी समथिंग वैल्यू होती है तो अपने आप आपका जो पार्ट आता है वो क्या आता है, एक तरीके से जीरो ही आता है। तो जीरो अपॉन करोगे कुछ भी तो जीरो ही आएगा। तो कॉम्प्लीमेंट्री में जीरो, सब्सटीट्यूट में याद रखना इन्फिनिट का पार्ट आता है। फिर आपको प्रॉपर्टीज़ दे रखी है। अब देखो मैंने इसलिए आपको बताया कुछ कुछ पॉइंट जो जो मेरे को पता थे या मेरे को थोड़े मैं बोल सकता हूँ कि ढंग से आते थे। अब एक बार मैं इसको हटा दूँ। देखिए अब क्या बोल रहा है, इलास्टिसिटी ऑफ जो सब्सटीट्यूशन है वो किस पे डिपेंड करता है, वैल्यू ऑफ सब्सटीट्यूशन पैरामीटर पे डिपेंड करता है, मतलब बीटा पे डिपेंड करता है। ठीक, अगर आप बीटा का पार्ट निकालना भी चाहो तो बीटा का ये होता है फॉर्मूला ऐसे, इस टाइप से होता है। तो ये भी एक फॉर्मूला होता है, लेकिन ये क्या आपके आएगा नहीं कभी कि sigma minus one upon sigma, और मेरे हिसाब से तो देखो नहीं आने वाला क्योंकि थियोरेटिकल पार्ट है। फिर भी मैंने जो जहाँ तक हो सका था वो आपको पर्टिकुलर थियोरेटिकल पार्ट सारा कवर कर रखा है। Marginal product of labour and capital are always positive if we assume constant return to scale. तो ये बोल रहा है मार्जिनल प्रोडक्ट जो लेबर का निकला मतलब change in Q upon change in L, और मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल मतलब change in Q upon change in K, वो हमेशा पॉजिटिव रहेंगे अगर कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल मानते हो। फिर तीसरा क्या बोल दिया, marginal product of an input will increase when other factor inputs increase. तो इसका मतलब क्या है, जो मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ इनपुट है, इनपुट मतलब मान लो लेबर का, तो वो भी बढ़ेगा, ये बोल रहा है अगर अदर फैक्टर इनपुट इंक्रीज होंगे। अगर अदर फैक्टर इनपुट मतलब क्या हो गया, जितने भी जैसे कैपिटल वैपिटल अगर ये भी बढ़ रहे हैं तो उस केस में बोल रहा है कि ये भी इंक्रीज होगा। फिर आपको बोल रहा है when the elasticity substitution is less than unity the function does reach a finite maximum as one factor increases while other is held constant. तो ये बोल रहा है अगर आपकी इलास्टिसिटी सब्सटीट्यूशन जो आंसर अभी हमने निकाला, हमने जो अभी ऊपर करा था ना फॉर्मूले के पार्ट के हिसाब से, तो वो वन से कम आ रहा है। क्या आ रहा है एक तरीके से वन से, सॉरी ऐसे लिख दिया, वन से कम आ रहा है ऐसे, तो इसका मतलब पॉइंट एटी आ रहा है, पॉइंट सेवेंटी आ रहा है। तो उस केस में क्या बोल रहा है कि वो मैक्सिमम तक जा सकता है, पर कब, अगर एक फैक्टर को इंक्रीज किया जाएगा और बाकी फैक्टर कांस्टेंट रख दिए जाएंगे। मतलब कैपिटल को फिर कांस्टेंट रख दो अगर वो एक से कम आ रहा है तो कैपिटल को कांस्टेंट रख लो मान लो और लेबर को बढ़ा दो, या लेबर को कांस्टेंट रख लो और कैपिटल को बढ़ा दो, तो आपका वो मैक्सिमम आउटपुट निकल के आ जाएगा। मार्जिनल प्रोडक्ट कर्व हमेशा डाउनवर्ड स्लोपिंग होगा, एम पी जो कर्व बोल रखा है, इसका मतलब एक तरीके से जैसे आइसोक्वेंट कर्व जो नॉर्मल आपके बनते हैं कॉन्वेक्स कॉन्वेक्स, वैसे ये बनेगा और डाउनवर्ड स्लोपिंग होता हुआ जाएगा। Estimation of elasticity of substitution parameter require the assumption of perfect competition. बोल रहा है मार्केट में कौन सा कंपटीशन चल रहा है, परफेक्ट कंपटीशन, मतलब अगर सेलर क्या करता है प्राइसेस बढ़ा देता है तो दूसरा सेलर प्राइसेस नहीं बढ़ाएगा, अगर वो प्राइसेस कम कर देता है तो दूसरा सेलर भी क्या करेगा, दूसरा सेलर प्राइसेस क्या करेगा उसके साथ साथ कम कर देगा, क्योंकि मार्केट में परफेक्ट कंपटीशन है, सेलर बहुत सारे हैं और बायर भी क्या है बहुत सारे हैं, तो एक तरीके से वो एक दूसरे को अफेक्ट नहीं कर पाते हैं। तो उस केस में आपको पता है कि सेलर एक सेलर दूसरे सेलर को क्या करेगा, देखते हुए पर्टिकुलर कब काम करेगा, अगर उसने प्राइस कम करी है, अगर उसने प्राइस बढ़ा दी तो इतना ज़्यादा अफेक्टेड नहीं होगा। तो आप परफेक्ट कॉम्पिटिशन वाले पार्ट में सीखोगे। फिर आपको बोल रहा है variable elasticity substitution production function, ये किसने दिया, ब्रूनो नॉक्स लेवल एंड रेवंकर ने। उन्होंने क्या बोला कि जनरली जो कांस्टेंट इलास्टिसिटी सब्सटीट्यूशन फंक्शन है ना, उसकी जनरलाइजेशन अप्रोच होनी चाहिए। इसका मतलब क्या बोला उन्होंने कि इसके साथ उसमें तो आपने क्या बोला कांस्टेंट में कि भाई प्रोडक्शन फंक्शन क्वांटिटी ये निकलेगी, लेकिन इन्होंने क्या बोला कि अगर जनरलाइजेशन फंक्शन की बात कर रहे हो, मतलब जनरल अप्रोच की बात कर रहे हो, रियल अप्रोच की बात कर रहे हो, तो उसमें आप वेज रेट तो लो, मतलब जिसको मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था आइसोक्वेंट में प्राइस ऑफ एल, लेबर की क्या प्राइसेस है वो तो लो। इसी तरीके से मैंने आपको क्या बताया था कैपिटल की प्राइसेस, प्राइस ऑफ के, जिसमें आपको बताया कि डब्लू को आपने शायद क्या माना था, मैंने नीचे लिखा हुआ है, मेरे को अभी ध्यान नहीं आ रहा, एल माना था, क्या माना था आपने? वेज रेट को डब्लू माना था, और हाँ कैपिटल को आपने आर माना था। क्या माना था? कैपिटल को आपने आर माना था। कैपिटल की जो भी रेट है यानी प्राइस ऑफ कैपिटल को आपने आर माना था और प्राइस ऑफ लेबर को आपने क्या माना था? डब्लू माना था, इस तरीके से। तो अभी देखो अपन देख लेंगे, देखो ये वेज रेट जनरली डब्लू और प्राइस ऑफ कैपिटल मतलब आर, क्योंकि देखो आर का मतलब क्या है? रेट ऑफ इंटरेस्ट एक तरीके से मान लो, और प्राइस ऑफ कैपिटल का मतलब क्या होता है? कैपिटल की कितनी कॉस्ट लग रही है, और प्राइस ऑफ लेबर मतलब क्या हुआ? लेबर की रेट मतलब वेजेज रेट। तो यहाँ पे साथ में इसको भी कंसीडर किया जा रहा है। तो देखो एक बार पढ़ के यही बोल रहा है, Recently, attempts have been made by Bruno, Knox Lowell and Revankar to get a new production function. The resulting production function is the generalization of CES, which possesses the desirable properties of variable elasticity substitution. Liu and Fletcher have filled a logarithmic relationship containing the wage rate as well as the capital labor ratio to explain value added per unit of labor. अब उन्होंने क्या करा कि लॉगरिथमिक रिलेशनशिप बनाने के लिए उन्होंने क्या करा, जनरली वेज रेट को ऐड किया और साथ में कैपिटल लेबर रेशो को भी ऐड कर दिया गया value added per unit of labour को बताने के लिए। Value added per unit of labour क्या है? वी अपॉन एल। वी मतलब क्या है? वैल्यू एड, और अपॉन एल का मतलब क्या है? टोटल लेबर। ठीक, तो क्या आ जाएगा? Value added per unit of labour, her labour की कितनी वैल्यू ऐड हुई है। यानी जनरली ये बता रहा है कि हर लेबर के थ्रू कितना प्रोडक्शन ज़्यादा हुआ है। ए प्लस बी आपका क्या है? पैरामीटर है, और सी भी आपका पैरामीटर है। ए बी और सी आपका एस्टिमेटेड पैरामीटर है, याद रखना। लॉग डब्ल्यू का मतलब क्या है? जो भी वेज रेट है उसका लॉग पार्ट क्या होगा, और जो भी कैपिटल अपॉन लेबर का जो रेशो निकल के आएगा उसका लॉग का पार्ट क्या रहेगा। तो यहाँ पे देख लेना एक बार, ये दे रखा है वी मतलब वैल्यू एड, डब्ल्यू मतलब वेज रेट, के मतलब कैपिटल, एल मतलब लेबर, और ए बी सी जो दे रखा है वो क्या दे रखा है? एस्टिमेटेड पैरामीटर दे रखा है। अब देखो इलास्टिसिटी है, और हाँ एक और चीज़, इलास्टिसिटी को आप ऐसे डिनोट करते हो याद रखना, जिसे हम सिग्मा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सिग्मा। तो देखो इलास्टिसिटी ऑफ सब्सटीट्यूशन, जिसको आप ये सिग्मा साइन दे रखा है, तो कैसे निकलेगा? B upon one minus C into one plus W L upon R K. W L और आर के मैंने आपको बताया था मतलब क्या है। देखो एल का मतलब होता है नंबर ऑफ लेबर, के का मतलब होता है नंबर ऑफ कैपिटल, और डब्ल्यू का मतलब क्या है? हर लेबर को आप कितनी वेजेस दे रहे हो, और आर का मतलब क्या है? हर कैपिटल पर, मतलब हर यूनिट पर कितना कैपिटल की कॉस्ट लग रही है, ये बोल दो ना, या कितनी रेट ऑफ इंटरेस्ट लग रही है, ऐसे बोल दो अगर नॉर्मल रखना है तो। हर यूनिट पर कितनी कॉस्ट लग रही है, हर लेबर पर कितनी कॉस्ट लग रही है, जैसे ही इनटू करोगे और प्लस करोगे तो वहाँ मैंने क्या बताया था, टोटल कॉस्ट आती है पिछली वीडियो में। वैसे ही यहाँ पे क्या बता रहा हूँ, उनका रेशो लेबर अपॉन कैपिटल का, पर ये लेबर अपॉन कैपिटल क्या है, टोटल एक्सपेंडिचर के टर्म में है। इसका मतलब लेबर का टोटल एक्सपेंडिचर अपॉन कैपिटल का टोटल एक्सपेंडिचर, क्योंकि यहाँ पे वैल्यू को भी जोड़ दिया गया है, मतलब अमाउंट भी जोड़ दिया गया है। तो यहाँ पे क्वांटिटी की बात नहीं कर रहा है, यहाँ पे वैल्यू की बात कर रहा है, मतलब अमाउंट की बात कर रहा है। तो देखो यहाँ पे बोल रहा है where W L and R K are the shares of labour and capital respective, जो कि किसके टर्म में, अमाउंट के टर्म में। तो एक तरीके से जो ये थ्योरी है वो नियो क्लासिकल प्रोडक्शन फंक्शन का पार्ट है, मतलब ना तो बहुत पुराना अप्रोच है, ना तो क्लासिकल अप्रोच है, ना मॉडर्न है, बीच का पार्ट है। तो ये नियो क्लासिकल प्रोडक्शन फंक्शन है, यानी मैं मान के चलूँ तो देखो 1960, 70, 80 शायद इसके बीच में ही ये आया होगा। फिर आपको बोल रखा है V S function include the fixed coefficient models. फिर आपको बोल रखा है वी एस प्रोडक्शन फंक्शन क्या है, ज़्यादातर जनरल होता है, जो कि कांस्टेंट से एक तरीके से सही होता है, क्योंकि कांस्टेंट में क्या है आपने प्रोडक्शन आउटपुट का पार्ट लिया, जबकि इसमें एक तरीके से आपने क्या करा, वेजेस की जो रेट है और कैपिटल की जो रेट है उसका पार्ट लिया, यानी कॉस्ट का पार्ट भी आपने कंसीडर्ड किया है। और जो फिफ्थ पार्ट है वो जनरली क्या है, Linear Homogeneous प्रोडक्शन फंक्शन है। इसका मतलब क्या है, देखिए जैसे मैंने आपको कॉब डगलस में बताया था कि इनपुट जिस प्रोपोर्शन में अगर दो गुना मैंने क्या करा इनपुट बढ़ाया, तो देखो मुझे पता है कि वो कांस्टेंट पार्ट था, तो Linear Homogeneous, होमोजीनियस का मतलब ही क्या होता है, जहाँ पे कांस्टेंट होता है, यानी जहाँ पे डिग्री क्या होती है इक्वल टू वन होती है, हमेशा ये याद रख लेना। तो कॉब डगलस में हमने ए प्लस बी वन बोला, तो जहाँ पे मैंने बोला कि अगर मैंने दो गुना क्या कर दिया अपना इनपुट बढ़ाया तो आउटपुट भी क्या होगा टू टाइम्स बढ़ेगा, अगर मैंने थ्री टाइम्स बढ़ाया तो आउटपुट भी क्या होगा थ्री टाइम्स बढ़ेगा। तो यहाँ पे भी ये बोल रखा है कि सारे इनपुट सेम प्रोपोर्शन में बढ़ेंगे। The production function is said to be homogeneous. The degree of production function is equal to one, जिसको हम बोलते हैं Linear Homogeneous प्रोडक्शन फंक्शन। और यहाँ पे देखो ये बोल रहा है in order to estimate the production function it is necessary to express the function in explicit functional form. अब देखो मैं मैथमेटिकल फॉर्मूला के हिसाब से आपको बताया था, इसका मतलब क्या है। देखो ये बोल रहा है क्वांटिटी एन फोल्ड बढ़ेगी, एन फोल्ड मतलब क्या होता है एन टाइम्स, ठीक है। तो वो कैसे बढ़ेगी, अगर हमने लेबर को एन टाइम्स और कैपिटल को एन टाइम्स बढ़ाया तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैंने बताया कि आपको दो लेबर और दो कैपिटल किए तो आपका प्रोडक्शन हंड्रेड निकल रहा था मान लो, लेकिन जैसे ही मान के चलो कि मैंने उसको फोर एल और फोर कैपिटल किया तो कितना होगा टू हंड्रेड, ठीक। तो जनरली ये बता रहा है production function also imply constant return to scale. तो आपको पता है कि सेम ही बढ़ रहा है जितने से आपने बढ़ाया, अगर आपने टू टाइम्स बढ़ाया, क्योंकि मैंने बोला दो से चार, तो हंड्रेड से कितनी यूनिट हुई टू हंड्रेड। तो यहाँ पे भी देखो सेम परसेंटेज ही बढ़ रहा है, चाहे चेंज करके देख लो, टू से फोर कितना हुआ टू, टू अपॉन टू करोगे इंटू हंड्रेड करोगे तो हंड्रेड परसेंट, और हंड्रेड से टू हंड्रेड यूनिट करोगे तो हंड्रेड यूनिट, हंड्रेड अपॉन हंड्रेड करोगे इंटू हंड्रेड करोगे तो hundred percent, hundred percent upon hundred percent करोगे तो वन। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, जो कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल है, that if L and K are increase by N fold, if L and K are increase by N fold the output Q also increase by N fold. N fold मतलब क्या है, अगर नंबर ऑफ टाइम्स हम लेबर एंड कैपिटल को बढ़ाएंगे तो आउटपुट भी नंबर ऑफ टाइम्स उतना ही बढ़ेगा।
अब देखिए ये दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुके थे, यानी जो मैंने important from exam point of view लिखा हुआ है, तो ये थ्योरेटिकल पार्ट है एक तरीके से, या बोल सकते हैं कि थोड़ा सा एक टेबल वेबल का पार्ट है ताकि आपको कुछ पार्ट और समझ में आ जाए। तो जनरली आपका क्या है एग्जाम में ये बहुत बार आ चुका है, सेम टू सेम यही वैल्यू, लेकिन इसका अगर फॉर्मूला बोलोगे तो ये होगा, इसको हम बोलते हैं क्यूबिक प्रोडक्शन फंक्शन, जो कि किससे रिलेटेड होता है, जैसे हम बोलते हैं ना इनपुट का आउटपुट से रिलेशनशिप होता है, वैसे ही लेबर का आउटपुट से रिलेशनशिप बता रहा है। अब जनरली ये टोटल क्वांटिटी की बात करेगा, जब भी आप क्यू बोलते हो तो इसका मतलब क्या है, टोटल प्रोडक्ट याद रखना, ये क्या है, टोटल प्रोडक्ट, हमेशा माइंड में याद रख लो, है ना। अब देखो ये फॉर्मूला है माइनस एल क्यूब, ये बीटा है, बीटा की वैल्यू क्या दे रखी है फिफ्टीन। आप बोलोगे सर कुछ भी दे सकता है क्या, हाँ कुछ भी, ट्वेंटी थर्टी, लेकिन देखो जब भी दो बार क्वेश्चन आया है तो यही वैल्यू आपको दी है, अब पता नहीं क्यों दी है, लेकिन जनरली यही वैल्यू दी है। When estimate with actual data it takes the following form, ये बोल रहा है कि जब हम एक्चुअल डेटा के साथ एस्टिमेट करते हैं तो अपने आप ये फॉर्म बन जाता है प्लस टेन एल। अब ये कैसे बना, क्योंकि ये तो मैंने कहीं से कंटेंट लिया, ये मान के चलो जैसे भी आप समझे चुरा के कैसे भी, तो पर्टिकुलर ये कंटेंट कहीं से आया होगा तो उसके हिसाब से आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आपका ये एग्जाम में आ गया होगा तो आपको लेबर एग्जाम में दे रखा होगा, आपको लेबर एग्जाम में दे रखा होगा कि नंबर ऑफ लेबर, मतलब आपने अपने प्रोडक्शन के लिए जो इनपुट लगाए हैं वो कितने लगाए हैं, पाँच। यही एग्जाम में क्वेश्चन आया था और एग्जाम में क्या बोला था, एवरेज प्रोडक्ट कितना होगा, क्या ऐसे आया था स्टेटमेंट वन और टू, और एवरेज प्रोडक्ट बोल दिया था सिक्सटी है, कितना है आपका सिक्सटी। लोगों ने समझा कि यार हमने जैसे पुट करा मान लो फाइव को, तो उनका आंसर कितना आया, थ्री हंड्रेड आया। देखो ये तीन नहीं है याद रखना, ये फाइव की पावर तीन है, ये रहा लेबर पाँच है, और देखो ये पाँच की पावर क्या है, दो है, याद रख लेना, ठीक है, फाइव की पावर टू। तो जो आपको ये दे रखा है फाइव की power three plus fifteen into five की power two plus ten into five, तो जैसे आप सॉल्व करोगे निकाल के देख लेना चाहे, क्योंकि फाइव की पावर टू मतलब टेन होता है, five into five into five twenty five होता है, sorry twenty five into fifteen करोगे तो कितना आएगा three seventy five, ten into five करोगे फिफ्टी, और फाइव की पावर तीन का मतलब कितना होता है वन ट्वेंटी फाइव माइनस का, तो आपका थ्री हंड्रेड आएगा। लोगों ने थ्री हंड्रेड पर टिक लगा लिया होगा अगर ऐसा आता, या स्टेटमेंट उन्होंने क्या बोल दिया गलत है, क्योंकि उनका आंसर क्या आ रहा था सिक्सटी आ रहा था, जबकि आपका आंसर क्या आ रहा था थ्री हंड्रेड आ रहा है। यानी नेट में जो नेट के जो क्वेश्चन है उसमें आंसर दे रखा था कितना सिक्सटी दे रखा था, और आपने कितना कर दिया थ्री हंड्रेड कर दिया। लेकिन आप सोचिए वो एवरेज है, एवरेज का मतलब कैसे निकलता है आपको पता है ना, एवरेज आपको मैंने बताया था टीपी अपॉन वेरिएबल इनपुट, यहाँ पे वेरिएबल इनपुट क्या है एल, तो थ्री हंड्रेड अपॉन फाइव कितना आया सिक्सटी, समझ गए। तो एक तरीके से आपको टीपी भी निकालने आ गया और आपको एपी भी निकालने आ गया। अब अगर आप एमपी की बात करते हो, किसकी बात करते हो, एमपी की। अब देखिए मैंने आपको क्या बोला कि अभी मैं आपको मार्जिनल प्रोडक्ट का पार्ट बता देता हूँ। मार्जिनल प्रोडक्ट का पार्ट आपको जनरली यही पता है कि फॉर्मूला क्या होता है टीपी। अब देखो एन का मतलब क्या होता है जनरली लेबर होगा यहाँ पे, तो TP L minus TP L minus one, generally ये आपको पता है फॉर्मूला होता है, ठीक है। लेकिन इसमें कुछ और भी फॉर्मूला दे रखा है। यहाँ पे जब आप नॉर्मल क्या करोगे, ये टेबल देखोगे, तो ये नॉर्मल फॉर्मूले वाले जो मैंने अभी ऊपर वाला बताया आपको पार्ट, देखो फिफ्थ लेबर पे आपका 300 था और 300 अपन, अपन ने क्या करा, डिवाइड 5 करा तो 60 आया। लेकिन आप ऊपर 4 देखोगे तो जैसे ही आप उस जो ऊपर के फॉर्मूले में क्वांटिटी वाले फॉर्मूले में 4 को पुट करोगे तो 216 आएगा, 3 को पुट करोगे 138 आएगा, 2 को पुट करोगे इसी तरीके देखो इसने क्या कर दिया, अगर 6 लेबर यूज करे, 7 करे, 8 करे, मतलब एक वैल्यू से सारी की सारी टेबल निकल के आ गई। लेकिन इसने क्या बोला, labour is equal to 1 है। लेबर is equal to 1 का मतलब क्या हुआ कि लेबर एक एक करके बढ़ रहा है या एक एक करके कम हो रहा है, कैसे भी बोलिए। देखो जैसे लेबर एक एक करके बढ़ रहा है तो उसे हम क्या बोलते हैं, वो परफेक्टली डिविजिबल नहीं है। अगर labour is equal to zero होता है, labour is equal to zero मतलब क्या होता है कि वो 5 लेबर ही और काम कर सकते थे, ठीक है, वो छोटे छोटे टुकड़ों में काम कर सकते थे, तो वो परफेक्टली डिविजिबल होते हैं। समझ गए? अगर labour is equal to 1 है तो वो परफेक्टली डिविजिबल नहीं है। तो तुम्हारे एग्जाम में अगर क्वेश्चन आ गया कि 5 लेबर थे और तुम्हें बोल दिया कि वो परफेक्टली डिविजिबल नहीं है, अगर वो परफेक्टली डिविजिबल नहीं है तो उस केस में जनरली क्या करोगे तुम, नॉर्मल फॉर्मूला लगा दोगे और कौन सा लगाओगे, M P is equal to T P N minus T P N minus one, याद रख लेना, M P is equal to T P N minus T P N minus one, मतलब एक से कम कर दो या बढ़ा दो आराम से हो जाएगा, एक से कम कर दो या एक से बढ़ा दो आराम से हो जाएगा। तो जब L is equal to one होता है तो इसका मतलब क्या है, एक से कम कर दोगे एक से बढ़ा दोगे, उसे हम बोलेंगे परफेक्टली डिविजिबल नहीं है। जब L is equal to zero होता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, परफेक्टली डिविजिबल है, मतलब वो 5 लेबर भी क्या कर सकते हैं, वही काम कर सकते हैं और प्रोडक्शन बढ़ा भी सकते हैं। वो 5 लेबर क्या कर सकते हैं, छोटे छोटे टुकड़ों में काम भी कर सकते हैं। अगर एक और लेबर लगाएंगे तो वो भी क्या करेगा, ज़रूरी नहीं कि अपना ही काम करे, वो भी छोटे छोटे टुकड़ों में बांटा जा सकता है और उसको भी हम क्या कर सकते हैं, परफेक्टली डिविजिबल बोल सकते हैं। तो जब भी परफेक्टली डिविजिबल होता है तो एक अलग से फॉर्मूला निकलता है। ये जो फॉर्मूला था वो कौन सा फॉर्मूला था, परफेक्टली डिविजिबल का नहीं था, जो कि आपने किस में देखा, लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन में भी देखा कि एक एक लेबर बढ़ रहा है, तो जनरली वो एक तरीके से क्या हो गया, परफेक्टली डिविजिबल नहीं था। ये जो दिख रहा है आपको ये परफेक्टली डिविजिबल नहीं है। मैं आपको बार बार क्यों बोल रहा हूँ, ताकि आपको ध्यान आ जाए कि जब भी L is equal to one हो वो परफेक्टली डिविजिबल नहीं होते। ए पी का फॉर्मूला मैंने आपको बताया, ए पी का फॉर्मूला क्या है, क्यू अपॉन एल, मतलब टी पी अपॉन एल अभी आपको बताया। क्यू मतलब क्या बोला था मैंने, टी पी होता है। टी पी का मतलब क्या हो गया या क्यू का मतलब क्या हो गया, जो ऊपर पर फॉर्मूला लगा हुआ है, लगा हुआ है ना ऊपर। तो जैसे आप एल से डिवाइड करोगे तो देखो एक एल हट गया तो क्या बच गया, L square. Fifteen L square था, एक एल हट गया तो एल वन, एल वन की वैल्यू एल ही होती है, ठीक। और देखो एल एट हट, एक एल हट गया, एल से एल, तो क्या बच गया, टेन बच गया। तो देखो L square plus fifteen L plus ten हो गया, इसे बोलते हैं हम। अब डायरेक्टली आप ये वैल्यू भी पुट कर सकते हो, आपका आंसर आ जाएगा जो आपके ऊपर दे रखे नहीं है ए पी के, या आपका जो सिक्सटी आया था, अगर आप ये फॉर्मूला पुट करोगे तो आ जाएगा। पर सीधी सी बात है, थ्री हंड्रेड निकाल चुके थे तो थ्री हंड्रेड अपॉन फाइव करोगे तो अपने आप ही आएगा ना। तो ए पी तो सिंपल है, लेकिन एम पी टिपिकल है। अब देखिए एम पी, देखिए मैं वा, वापस से आपसे पूछ रहा हूँ कि ऊपर वाली टेबल में जनरली कौन सा फॉर्मूला यूज़ किया गया है, ये वाला, ठीक है। अब एक ये वाला भी आता है पार्ट, ठीक, पर ये कब करते हैं अभी आपको मैं बता देता हूँ। मार्जिनल प्रोडक्टिविटी का मतलब क्या होता है, एडिशनल लेबर लगाने पर जो एडिशनल आउटपुट इंक्रीज हुआ है, जनरली वो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी होती है। तो उसका फॉर्मूला क्या आता है, एक तो ये change in Q upon change in L. अब आप सोचिए कि आपको सिर्फ फाइव यूनिट दे रखी है और आपको ये नहीं बता रखा, यानी सॉरी फाइव लेबर दे रखे हैं और आपको ये नहीं बता रखा कि एक और लेबर है, आपको बता रखा है कि नहीं? तो आप जनरली बोलोगे चेंज इन लेबर तो कितना हुआ पता नहीं है, ठीक। तो पर आपने ये वाला क्यों अप्लाई करा, क्योंकि हमने माना था कि एल इज इक्वल टू क्या है, one. L is equal to one का मतलब क्या है, लेबर एक से बढ़ बढ़ सकता है या कम हो सकता है। इसका मतलब वो परफेक्टली डिविजिबल नहीं है। एक से बढ़ सकता है, एक से कम हो सकता है, मतलब वो परफेक्टली डिविजिबल नहीं है। अगर लेबर जीरो हो, यानी चेंज इन एल अगर जीरो हो, मैंने लेबर गलती से जीरो बोल दिया था, पर इसका मतलब चेंज इन लेबर अगर जीरो हो याद रखना। तो यहाँ पे क्या बोल रखा है, by substituting numerical value of labour, ये तो छोड़ो, M P L can be obtained at different level of labour employment, जो कि आपने ऊपर शेड्यूल में देखा था। However this method can be used only where labour is perfectly divisible. ठीक है, ये बोल रहा है कि जो ये मेथड है, ये जो निकला है, ये कब यूज हो, हो सकता है, जब लेबर क्या है परफेक्टली डिविजिबल है। और ये जो दे रखा है ना, ये डेल्टा है, डेल्टा एल बोलते हैं इसको, चेंज इन एल। तो ये बोला चेंज इन एल क्या हो, जीरो, मतलब उन फाइव लेबर से ही आप काम करवा सकते हो। मैंने आपको बताया था ये कि जनरली जो फाइव लेबर से तीन सौ यूनिट बन रही थी उससे भी ज़्यादा बन सकती है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, डेल्टा लेबर जीरो, मतलब परफेक्टली डिविजिबल हो। लेकिन आपने कौन सा लगाया, ये। तो ये क्यों लगाया, क्योंकि हमारे एग्जाम्पल में L is equal to one था, तो उस केस में हम कैलकुलस मेथड का यूज़ नहीं कर सकते थे। और उस केस में हम क्या बोलते हैं कि लेबर एक यूनिट बढ़ेगी या एक यूनिट कम होगी, समझ गए। तो इसलिए हमारे वाले में तो ये था, लेकिन एक बार जब एग्जाम में आया तो एग्जाम में जनरली क्या बोला क्वेश्चन में कि वो परफेक्टली डिविजिबल है, होमोजीनियस है और परफेक्टली डिविजिबल है या नहीं है, ऐसे कुछ बोला था। तो मान के चलो कि जब भी आपका परफेक्टली डिविजिबल आए तो आपको ये लगाना है। अब ये कैसे निकलता है मैं आपको ये बता देता हूँ, किसके थ्रू, टोटल प्रोडक्टिविटी के थ्रू। देखिए अब जब आप क्या करोगे, कैलकुलस का फॉर्मूले का यूज़ करोगे तो उस हिसाब से जनरली क्या लगेगा, ये बोल रहा है, यानी कहने का मतलब जब परफेक्टली, हमेशा याद रखना, जहाँ परफेक्टली डिविजिबल का पार्ट हो और change in L is equal to क्या हो, जीरो हो, तब आपको एक इक्वेशन की फॉर्म बनानी है और रिलेशनशिप वाले पार्ट का यूज़ नहीं करना, मतलब एमपी जो आप पहले निकालते थे वो वाला पार्ट यूज़ नहीं करना। जब भी परफेक्टली डिविजिबल नहीं हो तब वो यूज़ कर सकते हो, जो पुरानी वाली अप्रोच का मैंने आपको बताया था कि लेबर पाँच से छः हो गया या पाँच से चार हो गया, कैसे भी करके आप निकाल सकते हो। लेकिन यहाँ पे आपको पता है कि वो परफेक्टली डिविजिबल है और change in labour is equal to zero है, तो कैसे करोगे, तो देखिए आपको दिख रहा है ये माइनस एल थ्री, देखिए आपको दिख रहा है माइनस एल थ्री, तो आपको देखो एल थ्री के पार्ट में आपको पता है कि ये थ्री आगे आ जाएगा और एल यहाँ रह जाएगा, ठीक है। तो ये पार्ट आ गया। अब आपको पता है कि जैसे थ्री आगे आ गया तो एल का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। वापस से बता देता हूँ कैसे, देखो याद रखिए कि जैसे थ्री है ना, थ्री के आगे एल के आगे देखो कुछ भी नहीं है तो इसकी वैल्यू मानो वन, तो थ्री को जैसे ही आप क्या करोगे आगे लेके आओगे तो मल्टीप्लाई हो जाता है, आपको पता है। जैसे अगर हमने ऊपर देखा था कि लॉग का पार्ट कवर करते हो ना, तो अल्फ़ा क्या करते हैं हम, जैसे बोलते हैं कि वो पावर है एक तरीके से, आपको पता है कि एल की पावर अल्फ़ा थी तो अल्फ़ा आगे आ जाता है। तो वैसे आप क्या करोगे थ्री को आगे करोगे तो उस केस में क्या है थ्री का आपने एक पार्ट ले लिया, मान लो कि अगर एल की पावर थ्री है तो यहाँ पे एल की पावर टू हो जाएगी, याद रखना। आप बोलोगे सर अगर एल की पावर फोर होती तो हम क्या करते फोर इंटू वन करते और यहाँ पे एल का क्यूब कर देते, मतलब एल की पावर को एक से कम कर देते, जैसे उसको आगे करते हैं तो एक से कम कर देते हैं। तो ये मेरा तरीका है। उसी तरीके से देखो आपको पता है कि अगले वाले में क्या है, देखो फिफ्टीन एल स्क्वायर है, तो आपने जैसे ये टू को आगे लिया तो फिफ्टीन इंटू टू हो गया, कितना हो गया थर्टी, फिफ्टीन इंटू टू क्या हो गया थर्टी एल। अब मैंने क्या बोला एक कम हो गई, जैसे इसमें एक कम हो गया तो, तो एल स्क्वायर हो गया, इसमें जैसे ही एक कम हो गया तो एल वन आ गया, क्या आ गया, और वन को लेते ही नहीं आप, तो वन को छोड़ दीजिए बस हटा दे, तो क्या हो गया थर्टी एल। फिर उसी तरीके से आपको पता है कि देखो टेन एल है तो ये एल वन है, वन को जैसे ही आप यहाँ लेके आओगे तो वो क्या हो जाएगा वन इंटू टेन, क्या हो जाएगा वन इंटू टेन, तो वो टेन ही रहा। तो इस केस में क्या हुआ, ये जो एल है ये हट गया, ये जो एल था वो हट गया। क्यों? क्योंकि जैसे ही ये एक ही तो एल था। आप सोचिए कि अभी मैंने आपको बताया, ये रबड़ से मैं हटा देता हूँ एक बार, ये हट गया। तो आप देखिए कि मैंने आपको जो बोला कि ये क्या था, ये एक ही एल था। जैसे ही मैं इसको यहाँ लेके आया और यहाँ पे कोई वैल्यू है ही नहीं आगे, जैसे यहाँ पे आपको बताया कि फिफ्टीन थी तो यहाँ पे कोई वैल्यू है ही नहीं, तो हमें पता है कि वो वैसे ही हट गया, तो हमारा क्या बचा, बस टेन बचा। तो आप देखिए अभी जो मैं आपको ये बता रहा हूँ minus three L square plus thirty L plus ten, तो एक बार देख लीजिए यही आ रहा है नहीं आ रहा, देखो यही आ रहा है। तो इस तरीके से आप बना सकते हो, मार्जिनल प्रोडक्ट का आ जाएगा। देखिए इक्वेशन का पार्ट तो मेरे को भी इतना बड़ा नहीं आता क्योंकि मैंने नेट पे गूगल पे बहुत बार सर्च किया तो जनरली इसका पार्ट कुछ मिला नहीं कि कैसे ये पर्टिकुलर सॉल्व होता है। लेकिन ये तरीका क्या है मेरे को पूरा प्रॉपर सही लगता है। आप किसी भी वैल्यू से पुट कर दीजिए। जैसे मान के चलिए आपने मुझे बोला, मैं आपको बता देता हूँ, जब मैंने इतना टाइम आपका लिया ही है तो थोड़ा और आपको बता देता हूँ। अब जैसे आप बोल सकते हैं कि सर एक पॉसिबिलिटीज़ क्या हो सकती है, जैसे इस केस में आपको पता है कि देखो ये एल टू था, क्या था ये एल टू था, आपने जैसे लिया तो फिफ्टीन इंटू टू थर्टी हो गया और एक, एक एल बच गया, क्या बच गया, यहाँ पे क्यूब था, तो जैसे ही आपने आगे करा तो आपको पता है आगे क्या कुछ भी नहीं था, लेकिन थ्री इंटू वन तो थ्री रहता है और ये एल का स्क्वायर हो गया, ठीक है। और ये क्या था टू को जैसे ही इसके साथ इंटू करा तो वो क्या हो गया, थर्टी हो गया, और ये एक एल बच गया, एल वन, क्योंकि जैसे ही एक पावर हट गई तो ए की पावर बची, यानी एल की पावर वन ही बची। और आपको पता है ये तो ए की पावर थी, तो ये तो जैसे ही यहाँ लेके आए तो ये तो पूरी की पूरी हट गई, ठीक है। और बचा क्या, सिर्फ टेन ही बचा, क्योंकि एल की पावर वन थी, जैसे ही वन को यहाँ लेके गए तो हमें पता है वन इंटू टेन टेन ही होते हैं, तो एल हट गया पूरा। लेकिन मान के चलो कि यहाँ पे अगर वन फोर्थ होता, क्या होता, वन फोर्थ होता, तो है तो वन से कम, वन फोर्थ मतलब क्या होता है, पॉइंट ट्वेंटी फाइव ही होता है। तो अगर आप टेन को वन फोर्थ से क्या करोगे, या टेन को पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करोगे, टेन को वन फोर्थ से, क्योंकि आपको पता है कि वन फोर आप आगे लेके गए और टेन आपको दे रखा था, तो टेन इंटू वन फोर करो कितना होता है, टू पॉइंट फाइव, क्या होता है, टू पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू पॉइंट फाइव। लेकिन यहाँ क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पे क्यूबिक का फॉर्मूला ये होता है, लेकिन ये हर हर चीज़ के लिए अप्लाई होगा। जब मैं आपको है ना मार्जिनल कॉस्ट सिखाऊंगा, मार्जिनल कॉस्ट, उसमें भी यही अप्लाई होगा। उसमें भी जो मैं आपको फंक्शन बना के बताऊंगा, या मैं आपको टीपी का कोई सा भी फंक्शन बना के बताऊंगा, या मैं आपको है ना एवरेज, एवरेज तो चलो सिंपल है, एवरेज में तो क्या है कि पर्टिकुलर जो आपका ये फॉर्मूला बन रहा है उसके नीचे क्या कर दो, जो भी नंबर ऑफ फैक्टर हैं, जैसे यहाँ पे लेबर था, जब हम कॉस्ट की बात करते हैं तो उस वक्त क्या होता है, उससे रिलेटेड आउटपुट होता है, तो हम क्वांटिटी मल्टीपल क्वांटिटी डिवाइड कर देंगे तो हमारी एवरेज कॉस्ट निकल के आ जाएगी। तो वो तो सिंपल है, लेकिन मेन दिक्कत किस में होती है, मार्जिनल में। तो हमेशा याद रखना, जैसे वन फोर्थ होगा तो आपको क्या करना है, उस वन फोर्थ को आगे कर देना है। तो टेन इंटू वन फोर्थ क्या हो गया, टू पॉइंट फाइव, और एल एक से कम है तो इसका मतलब एल तो वैसे भी हटेगा। यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं, एल स्क्वायर की बात कर रहे हैं, तो जैसी उसकी एक वैल्यू ले ली तो एल की एक ही बची, या थ्री थी तो जैसे हमने थ्री को आगे किया तो एक वैल्यू ले ली, बची क्या, दो। मान के चलो आगे क्या होता, अगर एल फाइव होता और यहाँ पे मान के चलो कितना होता, ट्वेंटी होता, तो ट्वेंटी इंटू फाइव कितने होते हैं, हंड्रेड, तो हंड्रेड एल फोर, समझ गए, फाइव इंटू ट्वेंटी हंड्रेड, और आपको पता है एक वैल्यू कम हो गई तो हंड्रेड एल फोर हो गया, ठीक। अगर आपको इससे अच्छे ढंग से भी आता है कुछ और पार्ट तो वो ज़रूर आप देख लेना, लेकिन मेरे को तो क्या है कि एमपी से रिलेटेड पार्ट यही आता है और बिल्कुल सही भी जाता है। मैंने एक क्वेश्चन दिया हुआ है जिसमें जनरली मेरे हिसाब से वो बोल रहा है कि वो परफेक्टली डिविजिबल नहीं है, क्योंकि मेरे को अभी ध्यान नहीं है, जब मैं पास्ट ईयर के एमसीक्यूज देखूंगा तब पता चलेगा। तर तब तक तो आपने क्या है कवर कर ही लिए होंगे, क्योंकि आपने पूरा थ्योरेटिकल पार्ट देखा होगा और उसके बाद आपने वो एमसीक्यूज देखे होंगे तो आपको सारा पार्ट समझ में आ जाएगा। अगर आपने पीडीएफ देखी फिर किया तो आपको नहीं आएगा, आपको वीडियो देखनी पड़ेगी तब जाके ही आएगा। तो आप याद रखना कि ये पार्ट बन जाता है, ये पार्ट कब बनता है, जब लेबर परफेक्टली डिविजिबल हो और change in labour is equal to zero. लेकिन जहाँ पे आप परफेक्टली डिविजिबल नहीं बोल रहे हो और लेबर इक्वल टू वन हो, जो कि आपने कहाँ पढ़ा था, लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन में ही पढ़ा था, जिसमें आप क्या कर रहे थे, लेबर को एक एक करके बढ़ा रहे थे, तो जनरली उस केस में यह नॉर्मल वाला पार्ट लगेगा। और ऊपर जो आपकी ये टेबल बन रही है याद रखना, ये वाली, तो ये नॉर्मली बन रही है, मतलब T P L minus T P L minus one वाली बन रही है, मतलब परफेक्टली डिविजिबल नहीं है। परफेक्टली डिविजिबल नहीं है तो उस केस में क्या है, एक लेबर बढ़ेगा एक लेबर कम होगा, ऐसा हो सकता है। तो एक लेबर बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, देखो फाइव के बाद सिक्स सेवन एट, और कम होता जा रहा है, कम होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। ठीक है, तो आई होप आपको ये सारा पार्ट पता चल गया होगा। अगर कुछ भी दिक्कत है तो बताइएगा, मैं आपको ज़रूर सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू।